हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope you guys are doing good और आप लोगों की पढ़ाई अच्छी चल रही है। आप अगर इस चैप्टर पे आए हैं, that is अब हम cell cycle and cell division पढ़ने वाले हैं, इसका मतलब आपने सेल चैप्टर अच्छे से पढ़ के रिवाइज कर लिया है। वो चैप्टर पढ़ने के बाद ही बेटा इस चैप्टर पे आना, ऐसा नहीं है कि ये चैप्टर आप उसके बिना समझ नहीं सकते, बट हाँ आप सेल का एक बेसिक ओवरव्यू लेके आओगे तो डिवीजन समझने में मदद होगी, है ना, कंटिन्यूटी मिलेगी। तो उस चैप्टर के बाद इस चैप्टर पर आने में आपको चीज़ें बेहतर समझ में आएंगी। वैसे ये चैप्टर जो है सेल का फर्दर आप साइकिल और डिवीजन देख रहे हो तो ये चैप्टर में बहुत फैक्चुअल चीज़ें हैं, है ना, बहुत फैक्चुअल चीज़ें नहीं है, कंसेप्चुअल चीज़ें ज़्यादा हैं। मतलब आपको समझना है, जितना आप समझ लोगे उसके बाद ये चीज़ें इमेजिन करनी ईजी हो जाएंगी। इमेजिनेशन का चैप्टर है, अच्छा ऐसा हुआ, फिर ऐसा हुआ, फिर सेल डिवाइड हुआ, तो ये चीज़ें समझने के लिए आपको इमेजिनेशन पावर अपनी स्ट्रॉन्ग रखनी पड़ेगी इस चैप्टर में, और दूसरा कंसेप्चुअली अपने आप को ओपन रखना पड़ेगा। रटने वाली चीज़ें यहाँ कम आएंगी, जो रटने वाली चीज़ें आएंगी जिनसे क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है वो तो हम देख ही लेंगे, जैसे पेकाइटिन में क्या चीज़ हो रही है, है ना, सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कहाँ बन रहा है, तो वो स्टेज वाइज रटने वाली कुछ क्वेश्चंस बनते हैं, वो हम देख लेंगे। बाकी कंसेप्चुअल चीज़ें हैं तो वो तो हम समझ ही लेंगे। वैसे बहुत छोटा और इंटरेस्टिंग चैप्टर है, जल्दी से ख़त्म हो जाएगा, बस अपना अपने दिमाग के पर्दे थोड़े खोल के इसको इमेजिन करने की कोशिश करना, तो चैप्टर ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा, ठीक है। तो चलो हम शुरू करते हैं हमारा नेक्स्ट चैप्टर, हमारा चैप्टर जिसका क्या नाम है, cell cycle and cell division. Cell के बारे में पढ़ लिया तो अब इसकी साइकिल भी देख लेते हैं और इसको आगे हम डिवाइड भी करवा देते हैं। Cell cycle क्या है बेटा, क्या मतलब क्या है Cell Cycle का? Cell Cycle सेल की लाइफ साइकिल है, it is the life cycle of cell. Cell cycle क्या है? It is the life cycle of cell, जिसमें आप सेल का पूरा लाइफ साइकिल देखोगे। सेल की ग्रोथ हुई, फिर DNA रेप्लिकेट हुआ यानी कि जेनेटिक मटेरियल रेप्लिकेट हुआ, फिर सेल का डिवीजन हो गया। तो सारी चीज़ें किसके अंदर आती हैं? Cell Cycle के अंदर। आप क्या पढ़ते हो? सेल की लाइफ साइकिल पढ़ते हो। इसके अंदर हम सेल की ग्रोथ भी डिस्कस करते हैं कि सेल एक अमाउंट पे ग्रो भी कर रहा है, फिर न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक रेशियो अफेक्ट हुआ जिसकी वजह से डिवीजन होगा। अब डिवीजन होने से पहले आपको DNA रेप्लिकेट करना पड़ेगा, है ना, DNA रेप्लिकेशन होगा, DNA का अमाउंट आपको डबल करना है क्योंकि इक्वली दोनों में डिवाइड करना है तो वो अमाउंट डबल किया जाएगा। फिर उसके बाद क्या होगा, आपको cell division देखने को मिलेगा, सेल दो में डिवाइड होगा, आपको cell division देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें जो Cell Cycle में इंक्लूड होती है, जो सेल की लाइफ साइकिल में इंक्लूड होती हैं, वही हम क्या पढ़ते हैं, Cell Cycle में पढ़ते हैं। उनसे रिलेटेड सारे प्रोटीन्स का बनना, सारे आरएनएज का बनना जो कि इस डिवीजन में हेल्प करेंगे, वो सारी चीज़ें मिलकर हम इस Cell Cycle में पढ़ते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ इस चैप्टर को शुरू करने से पहले जो आपके दिमाग में एकदम क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए वो है प्लॉइडी। ये ये चीज़ ऐसी है जो आपको एकदम अच्छे से जिसके बारे में पता होना चाहिए बेटा, that is ploidy. Ploidy में आप समझ रहे हैं, हम बोलते हैं ऑर्गेनिजम्स को कि डिप्लॉइड भी होते हैं, हैप्लॉइड भी होते हैं। हम सोमैटिक सेल्स की बात करते हैं तो उन्हें हम डिप्लॉइड बताते हैं, हम गैमेटिक सेल्स की बात करते हैं तो उन्हें हम हैप्लॉइड बताते हैं, है ना। प्लॉइडी में हम क्या क्या बातें करते हैं बेटा?
जनरली हम कहते हैं कि जो हमारे सोमैटिक सेल्स हैं, हम यूकैरियोटिक सेल्स की बात कर रहे हैं, तो जो सोमैटिक सेल्स हैं वो डिप्लॉइड होते हैं, वो डिप्लॉइड होते हैं, ठीक है। जो गैमेटिक सेल्स होते हैं, जो हमारे गैमेट्स बनते हैं, वो हैप्लॉइड होते हैं। क्या आप इस डिप्लॉइड और हैप्लॉइड का डिफरेंस समझते हैं? अगर समझते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं समझते हैं तो अभी समझ लीजिए। किससे समझेंगे? ह्यूमन के एग्जाम्पल से समझना हो जाएगा इजी। देखिए हमारे अंदर अगर मैं बात करूं, हमारे अंदर अगर मैं बात करूं तो हमारे पास 23 पेयर क्रोमोसोम्स हैं, राइट। 23 पेयर क्रोमोसोम्स हैं हमारे पास, टोटल 46 हैं, 46 क्रोमोसोम्स है, ठीक है। ये देखिए, ये एक क्रोमोसोम, दूसरा क्रोमोसोम, तीसरा क्रोमोसोम, ऐसा 23 है। और इनके पेयर में भी हमारे पास एक क्रोमोसोम, दूसरा क्रोमोसोम, तीसरा क्रोमोसोम और ऐसे हमारे पास 23 है। ये हमने क्रोमोसोम बनाया विद सेंट्रोमियर, है ना, तो ये हमने क्रोमोसोम्स बनाया। इस तरीके से हमारे पास क्रोमोसोम है। तो एक क्रोमोसोम का सेट है 23 क्रोमोसोम का, सिमिलर क्रोमोसोम्स आपके पास पेयर में है यहाँ पर प्रेजेंट, तो दो सेट हो गए क्रोमोसोम का। एक सेट में आपने 23 क्रोमोसोम्स देखे, दूसरे सेट में आपने 23 क्रोमोसोम्स देखे। देखिए इधर एक सेट में आपने 23 क्रोमोसोम्स देखे, दूसरे सेट में आपने 23 क्रोमोसोम्स देखे, है ना। तो आपके पास टू सेट्स हो गए क्रोमोसोम्स के, इसीलिए हम क्या है, डिप्लॉइड। हम लोग क्या है, डिप्लॉइड। डिप्लॉइड को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं बेटा? डिप्लॉइड को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? टू एन से। कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? टू एन से। अब एन यहाँ पर अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग हो सकता है। ह्यूमंस में इस एन की वैल्यू है 23, तो एक सेट में 23 क्रोमोसोम है और ऐसे दो सेट है, इसीलिए हम क्या है, डिप्लॉइड। डिप्लॉइड वर्ड का मतलब समझे अब आप लोग। अब मान लीजिए बेटा किसी ऑर्गेनिज्म में या हमारे किसी सेल में, जैसे गैमेटिक सेल में 23 ही क्रोमोसोम है, एक ही सेट है, वैसे होमोलोगस क्रोमोसोम्स का दूसरा सेट आपके पास नहीं है। होमोलोगस क्रोमोसोम का मतलब समझते हैं, जैसे अगर इस क्रोमोसोम पे पर्टिकुलर कैरेक्टर के जीन्स प्रेजेंट है, है ना, तो इस क्रोमोसोम पे, इसके होमोलोगस क्रोमोसोम पे allele of the same gene similar position पे प्रेजेंट होगा। जैसे मान लो आपकी हाइट डिसाइड करने वाला जीन है ना, एच जीन, आपकी हाइट डिसाइड करने वाला जीन इस क्रोमोसोम में यहाँ पर टिप पे था, तो इसका जो अलील होगा, चाहे सिमिलर अलील या जो भी इसका डिफरेंट अलील है, होमोजाइगस या हेटेरोजाइगस कंडीशन, दूसरे क्रोमोसोम की सिमिलर पोजीशन पर आपको मिलेगा। तो ये दोनों क्रोमोसोम कैसे हो जाते हैं बेटा, होमोलोगस हो जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा ह्यूमंस में क्या है, हमारे पास होमोलोगस क्रोमोसोम के पेयर है। एक सेट में 23 क्रोमोसोम्स हैं और दूसरे सेट में भी हमारे पास 23 क्रोमोसोम है। अगर एक ही सेट होता तो उससे आप क्या कहोगे, हैप्लॉइड। प्लॉइडी क्लियर हुई, डिप्लॉइड हैप्लॉइड की कंडीशन आपके दिमाग में क्लियर हुई। हम जब क्रोमोसोम्स को ड्रॉ कर रहे हैं, एक और चीज आपने नोटिस किया होगा कि हम क्रोमोसोम्स को ड्रॉ कर रहे हैं, हम क्रोमोसोम्स को बेटा ड्रॉ कर रहे हैं तो हम एक सेंट्रोमियर ले रहे हैं और सेंट्रोमियर पे हम ये दो आर्म्स ले रहे हैं, है ना, है ना। इसको दोबारा बना देते हैं। हम क्या कर रहे हैं बेटा, हम सेंट्रोमियर ले रहे हैं और सेंट्रोमियर पे हम ये दो आर्म्स बना दे रहे हैं।
अब इसको आप क्या कहते हो, इसको आप क्या कहते हो, क्रोमेटिड, वन क्रोमेटिड। इसको हम क्या कहते हैं, वन क्रोमेटिड। आपको प्लॉइडी समझ में आई तो यहाँ पर मैं आपको अब इसके बारे में भी बता देती हूँ। प्लॉइडी आप लोगों को समझ में आई होगी आई होप। तो हम यहाँ पर क्रोमेटिड्स के बारे में भी देख लेते हैं थोड़ा सा, है ना, क्रोमेटिड्स के बारे में भी देख लेते हैं। अगर मैं यहाँ पर एक क्रोमोसोम ड्रॉ कर रही हूँ जिसकी दो आर्म्स हैं, क्रोमोसोम मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, ये बेटा एक क्रोमोसोम है, ये एक क्रोमोसोम है और इस एक क्रोमोसोम में एक ही क्रोमेटिड है, एक ही क्रोमेटिड है। अगर मैं इस क्रोमोसोम को इस तरीके से ड्रॉ कर रही हूँ कि दो आर्म्स मेरे पास यहाँ पर है और भी दो आर्म्स इसके साथ अटैच्ड हैं, तो यहाँ पे वन एंड वन, टू क्रोमेटिड्स हैं। अभी भी ये एक ही सेंट्रोमियर से अटैच्ड हैं, तो ये भी क्रोमोसोम तो एक ही है। ये डिफरेंस आपको समझना बेटा बहुत ज़रूरी है। ये भी एक ही क्रोमोसोम है, पर यहाँ पर ये देखिए एक और दो क्रोमेटिड्स कितने हैं, दो। क्रोमोसोम और क्रोमेटिड का डिफरेंस समझ में आया? क्रोमेटिड्स कितने हैं, दो। और ये दोनों क्रोमेटिड्स जो एक ही सेंट्रोमियर से अटैच्ड हैं, ये क्या कहलाते हैं, सिस्टर क्रोमेटिड। ये देखिए यहाँ पे आपको ये डायग्राम दिख रहा है, ये एक सेंट्रोमियर से एक आर्म और दूसरी आर्म दोनों एक सेंट्रोमियर से अटैच्ड है। इसको आप एक ही क्रोमोसोम बोलोगे क्योंकि एक ही सेंट्रोमियर है, जितने सेंट्रोमियर उतने क्रोमोसोम है ना। आप क्रोमोसोम कैसे डिफाइन करते हो बेटा, सेंट्रोमियर से, ठीक है। नंबर ऑफ सेंट्रोमियर, जितने नंबर ऑफ सेंट्रोमियर होंगे that is equal to number of chromosomes. ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो बच्चों को जनरली नहीं पता होती, इसीलिए मैं आपको ये चैप्टर शुरू होने से पहले ही ये बेसिक चीज़ें बता रही हूँ, ताकि आगे जब मैं क्रोमेटिड या क्रोमोसोम जैसे वर्ड यूज़ करूँ तो आपको एकदम एलियनेटेड वर्ड्स ये ना लगें, आपको इनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन बेटा हो, ठीक है। तो जितने सेंट्रोमियर होते हैं उतने क्रोमोसोम होते हैं। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे एक ही सेंट्रोमियर है, इस पर दो क्रोमेटिड्स आ रहे हैं। इसको अगर मैं आपसे पूछूं इसमें कितना क्रोमोसोम है, वन। क्रोमेटिड्स कितने हैं, दो, और ये दोनों क्रोमेटिड एक ही सेंट्रोमियर से अटैच्ड है, इसीलिए हम इन्हें क्या कह रहे हैं, सिस्टर क्रोमेटिड। समझ में आया? अब इसको देखिए, ये वाले क्रोमेटिड्स को देखते हैं और ये वाले क्रोमेटिड को देखते हैं। एक हमने ब्लू वाला लिया, एक रेड वाला लिया, दोनों एक एक क्रोमेटिड है, दोनों के पास एक एक आर्म है, लेकिन ये वाले क्रोमेटिड का सेंट्रोमियर अलग है और ये वाले क्रोमेटिड का सेंट्रोमियर अलग है। तो मैं अगर एक ब्लू और एक रेड के बारे में आपसे पूछूं तो वो सिस्टर क्रोमेटिड्स नहीं है, वो कैसे हैं बेटा, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं। कैसे हैं, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड हैं। तो एक क्रोमोसोम के अंदर जो दोनों क्रोमेटिड हैं वो क्या कहला रहे हैं, सिस्टर क्रोमेटिड, एक ही सेंट्रोमियर से अटैच्ड। उसके सामने वाला जो होमोलोगस क्रोमोसोम है उसका क्रोमेटिड और इस क्रोमोसोम का क्रोमेटिड क्या मिलकर बना रहा है, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स, है ना। आपको ड्रॉ करना है तो इस चीज को आप ड्रॉ करके भी यहाँ पे समझ सकते हैं। देखिए हम इसको ऐसे समझते हैं बेटा, ऐसे समझते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया था आपके पास 23 क्रोमोसोम्स है, है ना, तो आपके पास 23 क्रोमोसोम्स है, ठीक है। ये देखिए, ये एक, ये दो, ये एक, ये दो, है ना। ये लाइन भी कितने क्रोमोसोम्स की है, 23 क्रोमोसोम्स की है, और ये लाइन भी कितने क्रोमोसोम्स की है, 23 क्रोमोसोम्स की है। अगर आप इस और इस क्रोमेटिड की बात करेंगे, ये सिस्टर क्रोमेटिड है, लेकिन ये क्रोमेटिड और अपने होमोलोगस क्रोमोसोम की क्रोमेटिड आपस में कैसी हैं, नॉन सिस्टर्स, आपस में कैसी हैं, नॉन सिस्टर। ये जो, ये जो डेफिनेशंस हैं ये आप लोगों को क्लियर हुआ, प्लोइडी आप लोगों को क्लियर हुआ, सिस्टर नॉन सिस्टर क्रोमेटिड आप लोगों को क्लियर हुआ, है ना। प्लोइडी आप लोगों को पता चला, वन क्रोमोसोम वन क्रोमेटिड, यहाँ पर वन क्रोमोसोम लेकिन टू क्रोमेटिड, ये वाली बात भी आई एम होपिंग आप लोगों को क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं किसकी, डिवीजन की। Cell Cycle और बेसिक चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए थी वो हमने यहाँ पर डिस्कस कर ली, है ना। अगर आपको नॉन सिस्टर और सिस्टर क्रोमेटिड्स के बारे में लिखना है तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको क्लियरली लिख लेते हैं ताकि कोई भी चीज़ आपकी मिस ना हो। हम यहाँ पर लिख लेते हैं बेटा, ठीक है। हम क्या लिखते हैं यहाँ पे, sister and non sister chromatids के बारे में, है ना। सिस्टर प्लॉइडी हमने वहाँ डिस्कस कर ली, sister and non sister chromatids को हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। आपके होमोलोगस क्रोमोसोम्स के बारे में तो हमने बात कर ही ली थी, होमोलोगस क्रोमोसोम्स के बारे में, राइट। तो अब देखते हैं यहाँ पर हम ड्रॉ करते हैं। ये हमने एक क्रोमेटिड ड्रॉ किया, ये हमने दूसरा क्रोमेटिड ड्रॉ किया, एक क्रोमेटिड ड्रॉ किया, दूसरा क्रोमेटिड ड्रॉ किया, है ना। काफ़ी सारे क्रोमेटिड्स यहाँ पर हम ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। चलो हमने क्रोमेटिड्स यहाँ पे ड्रॉ कर लिए, क्रोमेटिड्स यहाँ पे ड्रॉ कर लिए। ऐसे यहाँ पर 23 हैं, ह्यूमन की बात करें तो ऐसे भी यहाँ पर 23 हैं। ये दोनों सेट आपस में, ये दोनों सेट आपस में होमोलोगस क्रोमोसोम्स के हैं। होमोलोगस क्रोमोसोम्स को हमने एक दूसरे के सामने यहाँ पर रखा हुआ है। अब अगर मैं बात करती हूँ इन दोनों क्रोमेटिड्स की, तो ये दोनों क्रोमेटिड्स कैसे हैं, सिस्टर क्रोमेटिड्स, जो कि एक ही सेंट्रोमियर से अटैच्ड हैं। क्या हो गए, सिस्टर क्रोमेटिड। होमोलोगस क्रोमोसोम के अगर मैं इस क्रोमेटिड और इस क्रोमेटिड की बात करती हूँ तो ये क्या है, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स। क्या है, नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स, ठीक है। आई होप अब ये डेफिनेशन भी आप लोगों को क्लियर हो गई होगी, प्लोइडी के बारे में भी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अगर अब हम अब हम शुरू करते हैं बेटा Cell Cycle के फेसेस से, एक एक करके Cell Cycle को पढ़ना शुरू करते हैं। यूकैरियोटिक सेल की अगर आप बात करोगे तो एक यूकैरियोटिक साइकिल में 24 आवर्स में एक Cell Cycle कंप्लीट होती है, 24 घंटे लगते हैं। कितनी देर लगेगी एक Cell Cycle होने में, ये ऑर्गेनिज्म से ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करता है। जैसे अगर आप ईस्ट की बात करते हैं अगर आप ईस्ट की बात करते हैं तो उनमें Cell Cycle कंप्लीट होने में 90 मिनट्स लगते हैं। 90 मिनट्स मतलब उसमें ग्रोथ भी होगी, उसमें रिप्लिकेशन भी होगा और डिवीजन भी होगा। ह्यूमन की या यूकैरियोटिक सेल की बात करते हैं तो 24 आवर्स लगते हैं। अगर आप इस पूरे Cell Cycle के स्टेज को समझना चाहते हैं तो इसको आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है आपके पास Interphase और एक होता है आपके पास माइटोटिक फेज। Interphase का मतलब होता है बेटा प्रिपरेटरी फेज, प्रिपरेटरी फेज है ना, प्रिपरेशन कर रहे हैं हम, प्रिपरेटरी फेज। इस फेज में, इस फेज में आपका सेल क्या क्या नहीं कर रहा, इस फेज में आपका सेल ग्रोथ करेगा, ठीक है, अपनी ग्रोथ करेगा, DNA की रेप्लिकेशन करेगा। आगे आपको डिवीजन करने के लिए जितने भी एंजाइम्स बनाने की ज़रूरत है, आरएनए प्रोटीन्स की ज़रूरत है, तो उन आरएनए एंड प्रोटीन्स की फॉर्मेशन भी करेगा, आरएनए एंड प्रोटीन्स की फॉर्मेशन भी करेगा। ये सारी चीज़ें इस प्रिपरेटरी फेज में हो रही हैं। तो देखो मैक्सिमम काम तो प्रिपरेशन में जा रहा है, क्योंकि बाद में तो सिर्फ क्या होना है, डिवीजन होना है। इन डिवीजन फेज में क्या होता है बेटा, एम फेस या माइटोटिक फेज मतलब सीधा डिवीजन वाला फेस आ गया, जिसमें दो डिवीजन होंगे, न्यूक्लियस का भी और स-, सेल का भी, आपके साइटोप्लाज्म का भी। तो इसके अंदर आप दो चीज़ें पढ़ते हो, न्यूक्लियस का डिवीजन कैरियोकाइनेसिस, कैरियोकाइनेसिस, और फिर सेल का डिवीजन मतलब वो सेल मेम्ब्रेन अलग हो जाएगी दोनों में, साइटोकाइनेसिस। ये दोनों चीज़ें आप माइटोटिक फेज में पढ़ते हो, ठीक है। अच्छा, Interphase में सारा काम हो रहा है, मैक्सिमम काम हो रहा है, तो मुझे बताओ इन 24 घंटे में से ज़्यादा टाइम कौन सा लेगा, Interphase या एम फेज? Obviously interphase. तो ninety five, 95% ऑफ द टाइम interphase में लगता है और सिर्फ 5% में आपका माइटोटिक फेज हो जाता है। जैसे अगर आप 24 घंटे की बात कर रहे हो तो 23 घंटे तो आपके Interphase में ही लग जाएंगे और सिर्फ 1 आवर में आपका जो है माइटोटिक फेज होगा, ठीक है। ये बेसिक चीज़ें जो आपको Interphase और एम फेज के बारे में पता होनी चाहिए थी, है ना। इस, इस कंसेप्ट को हम अलग कर देते हैं ताकि, ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो, राइट राइट। इसको हम क्या करते हैं, इसको हम आपके लिए अलग रखते हैं, है ना। यहाँ पर हमने sister and non sister chromatids की बात की, अलग चीज़ है, और यहाँ हमने फेसेस ऑफ Cell Cycle की बात कर ली, है ना, ठीक है। ये कंसेप्ट क्लियर हुआ सबको? चलो थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं हम। तो Interphase आपका रेस्टिंग फेस है, आपका प्रिपरेटरी फेस है, इसमें सेल डिवाइड नहीं कर रहा लेकिन प्रिपरेशन कर रहा है डिवीजन के लिए। Interphase में बेटा तीन फेसेस आते हैं, कौन कौन से, कौन कौन से? नंबर 1 आपके पास आता है जी वन फेस, नंबर 2 आपके पास आता है एस फेस, नंबर 3 आपके पास आता है जी टू फेस। उसके बाद आपके पास क्या आ जाता है, आपका डिवीजन फेस, जिसको आप क्या बोलते हो, एम फेस या फिर माइटोटिक फेस। इस तरीके से होता है। इस पोर्शन को एक बार के लिए भूल जाओ, Interphase में तीन फेजेस आ रहे हैं, इंटरफेसेस में तीन फेजेस आ रहे हैं। ये तीन फेजेस कौन कौन से हैं? जी वन फेज, एस फेज और जी टू फेज। बेसिक अगर मैं आपको बेटे बेटे आइडिया दूं तो जी वन फेज में हो रही है ग्रोथ। जी वन का मतलब होता है गैप वन, पहला ग्रोथ का फेज। तो जी वन के अंदर देखो क्या हो रही है, ग्रोथ, सेल ग्रो करेगा, है ना, अपना साइज बढ़ाएगा, वो सब कुछ जी वन के अंदर होगा। जी वन में कुछ कुछ आरएनए प्रोटीन भी बनेंगे जो रेप्लिकेशन के लिए ज़रूरी होते हैं, ठीक है। तो एस फेज, एस फेज के अंदर क्या होगा, अब एस फेज का मतलब ही होता है सिंथेटिक फेज। इसके अंदर आपके DNA का रेप्लिकेशन वगैरह होता है, ग्रोथ भी हो रही है और DNA को आप रेप्लिकेट भी कर रहे हो। क्योंकि बेटा देखो आपके पास 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं, है ना। अब आपको डिवाइड करना है, लेकिन बनने वाले दो डॉटर सेल्स के अंदर भी 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स ही आप रखना चाहते हो, तो आपको पहले अपना जेनेटिक मटेरियल डबल करना पड़ेगा ताकि आप इक्वली दोनों नए डॉटर सेल्स में उसको दे सको। Cell Cycle में यही तो हो रहा है ना, ग्रोथ होकर डिवीजन होकर दो डॉटर सेल बन रहे हैं और आपको इक्वल जेनेटिक मटेरियल वहां तक लेके जाना है, बैलेंस बना के रखना है, तो आपको DNA रेप्लिकेट करना पड़ेगा। कब होता है ये रेप्लिकेशन? ये एस फेज के अंदर होता है ये रेप्लिकेशन, इसको आप क्या बोलते हो? Synthetic phase. क्लियर? फिर उसके बाद आपका सेल जाता है जी टू में। जी टू आपकी ग्रोथ का सेकेंड फेज है जो रेप्लिकेशन के बाद आता है, इसको गैप टू बोलते हैं। यहाँ पर फाइनल ग्रोथ और फाइनल प्रिपरेशन हो रही है कि भाई अब तो हम बस डिवीजन में एंटर करने वाले हैं, तो उससे पहले हम हमारा प्रिपरेशन पूरा कर लें। तो ये किस में होता है? जी टू फेज में होता है। फिर आपका सेल किस में चला जाता है? डिवीजन फेज में। डिवीजन में आप चार फेसेस पढ़ोगे, प्रोफेस, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज। इसके बाद आपका सेल डिवाइड हो जाएगा, दो डॉटर सेल बन जाएंगे, एक डॉटर सेल और दूसरा डॉटर सेल, और ये दोनों ही डॉटर सेल फिर से ये पूरी साइकिल करेंगे, पहले Interphase करेंगे और फिर माइटोटिक फेज करेंगे। क्लियर हुआ? दिमाग में क्लियर इमेज बनी कि किस तरीके से Interphase के बाद माइटोटिक फेज आता है। माइटोटिक फेज की तो बेटा डेफिनेशन भी दी जाती है, it is in between two interphase, है ना। तो एक Interphase और दूसरे Interphase के बीच में क्या आ जाता है आपका माइटोटिक फेज आ जाता है। उसके बाद आपको जो Interphase के अंदर याद रखना है वो है चेक पॉइंट्स। जो दूसरी चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है बेटा वो है चेक पॉइंट्स। चेक पॉइंट्स क्या होते हैं? देखो आपका सेल डिवाइड होने वाला है, है ना, DNA रेप्लिकेट हो रहा है, सब प्रिपरेशन हो रही है, तो आप इन टाइम में कोई गड़बड़ नहीं अफोर्ड कर सकते। आपका जेनेटिक मटेरियल है भाई, उसमें कुछ चेंजेस आया तो बॉडी में चेंज आ जाएगा, है ना। आप नहीं चाहते कि कोई जीन मिस हो जाए रेप्लिकेट होने से, हर जीन आगे जाना भी चाहिए, तो वो सब चीज़ें आपको चाहिए। तो इसीलिए क्या रखे जाते हैं बेटा, चेक पॉइंट्स रखे जाते हैं कि आपका सेल डिवाइड करते टाइम फेवरेबल कंडीशन में है ना, उसके पास सब कुछ प्रोवाइड हो रहा है ना, कोई एरर तो नहीं हो रहा, क्योंकि जितनी भी प्रिपरेशन करनी है यहाँ कर लो, यहाँ कर लो। एम फेज में आने के बाद तो रोक नहीं सकते ना आप, एम फेज में आने के बाद तो फिर प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगी। अगर ये एरर वाला DNA रेप्लिकेट के बाद ही डॉटर सेल्स बन गए तो कितनी प्रॉब्लम आगे आ जाएगी। गैमेट सेल्स की अगर आप बात करो, गैमेट cell division से बन रहा है, उस रेप्लिकेशन में अगर कोई दिक्कत आई हो तो आपकी डिवीजन फेज से बने हुए गैमेट्स ही एरर वाले गैमेट्स हैं, तो उनसे जो प्रोजनी पैदा होएगी वो डिसीज्ड पैदा होगी। तो यहाँ पर चेक पॉइंट्स रखने होते हैं ज़रूरी। आपके पास Interphase में तीन चेक पॉइंट्स होते हैं, है ना, आपको दिख रहा होगा, एक जी वन पे होता है, एक जी टू पे होता है और एक एम पे होता है। तीन चेक पॉइंट्स हमको याद रखने हैं।
पहला चेक पॉइंट होता है G one check point. G one check point, G one के जो आपका प्रिपरेशन चल रहा होता है ग्रोथ का, उस टाइम ये पॉइंट मेक श्योर करता है कि सब चीज़ें अच्छे से सही हैं, तभी ये जी वन से एस में एंट्री अलाउ करेगा। दूसरा चेक पॉइंट आपके पास होता है जी टू चेक पॉइंट। ये चेक करता है फाइनली आपका एम फेस में जाने से पहले कि सारी ग्रोथ प्रिपरेशन रेप्लिकेशन सब अच्छे से है, तभी ये आपके सेल को जी टू से किस में एंटर करने देगा, एम में, वरना रोक लेगा और फिर आपको Interphase दोबारा करना पड़ेगा, ये रोक सकते हैं, ठीक है। तीसरा आपके पास आता है बेटा एम चेक पॉइंट। तो जो एम वाला चेक पॉइंट होता है ना, एम वाला चेक पॉइंट होता है वो मेटाफेज टू एनाफेज इस ट्रांजिशन को चेक करता है। तो वो मेटाफेज में चेक कर लेता है कि क्रोमोसोम्स अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड है या नहीं, है ना, सब प्रॉपर चीज़ है या नहीं, अदरवाइज ये यहाँ पर एनाफेज में एंट्री नहीं करने देगा, है ना, मैच्योर होकर एनाफेज में जाने नहीं देता। तो यहाँ पर आपके पास क्या आता है, मेटाफेज टू एनाफेज का ये वाला चेक पॉइंट आपके पास होता है। ये तीनों पॉइंट्स भी आपको याद रखने हैं, ठीक है, ये हो गया। अभी हम और जी वन एस और जी टू को थोड़ा सा डिटेल में और देख लेंगे, और पॉइंट्स भी हम देख लेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से कुछ पॉइंट डिस्कस करना चाहती हूँ अबाउट द एस फेज, जिसमें आपका DNA रेप्लिकेट हो रहा है, है ना, क्योंकि उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो वो हम थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है। देखिए बेटा, अब अच्छे से अपने सेल को ना आप सब इमेजिन करेंगे, एकदम अच्छे से अपने सेल को सभी लोग इमेजिन करेंगे, ठीक है। तो अब मान लेते हैं क्या है, इसको इसको हम ये वाला लेते हैं, ठीक है। तो अब मान लो, मान लो, क्या मान लो, अब यहाँ पर आपका क्रोमोसोम है सिंगल क्रोमेटिड का, यहाँ पर आपका क्रोमोसोम है सिंगल क्रोमेटिड का, नॉर्मल की हम बात करें, अभी रेप्लिकेशन नहीं हुआ, आपका नॉर्मल सेल है, है ना, ठीक है। हम यहाँ पर क्या करते हैं, तीन क्रोमोसोम बनाते हैं आपको समझाने के लिए, और ये आपकी सेल की हो गई कवरिंग। समझते जाना, इमेजिन करते जाना, ठीक है। ये आपका सेल न्यूक्लियस, ये आपका न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर आपके पास क्रोमोसोम्स है, है ना। यहाँ पर मैंने क्रोमोसोम नंबर लिया वन, ये हो गया वन डैश क्योंकि ये इसका होमोलोगस है, है ना। टू, ये हो गया टू डैश, थ्री, ये हो गया थ्री डैश क्योंकि ये इसका होमोलोगस है। ऐसे आपके पास ट्वेंटी थ्री हैं और यहाँ पर आपके पास ट्वेंटी थ्री डैश तक जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखोगे तो मैंने एक एक क्रोमेटिड बनाया है, मतलब बिना cell division के मैं क्या कह रही हूँ कि एक ही क्रोमेटिड का क्रोमोसोम बना हुआ है। ये नॉर्मल से आपका सोमैटिक सेल है, ठीक है। अब मैं इस सोमैटिक सेल की बात करूँ तो मुझे बताइए, मुझे बताइए यहाँ पर प्लॉइडी क्या होगी, है ना, यहाँ पर प्लॉइडी क्या होगी मुझे ये बताइए। इस प्लॉइडी को आप क्या कहोगे, टू एन, क्योंकि आपके पास two sets of chromosomes ready हैं। प्लॉइडी को आप क्या कहोगे, टू एन। अच्छा, अब अगर मैं आपसे पूछूं क्रोमोसोम्स कितने हैं तो आप कहोगे फोर्टी सिक्स, है ना, एक एक के अकॉर्डिंग आप क्या कहोगे, फोर्टी सिक्स कहोगे। एक्सक्यूज मी। तो बेटा यहाँ पर हम क्या कह रहे हैं, प्लॉइडी क्या हो गई आपके पास, टू एन, है ना। प्लॉइडी आप लोग यहाँ पे सब लोग समझ रहे हैं क्या हो गई, टू एन। आपसे क्रोमोसोम नंबर पूछा जाए, सारे कंसेप्ट क्लियर कर लो, आपसे क्रोमोसोम नंबर पूछा जाए तो आप क्या कहोगे, यहाँ पर फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम्स हैं, ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री का आपके पास पेयर है, फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम्स यहाँ पर हैं।
अब यहाँ पर आप बात करो DNA के अमाउंट की, जेनेटिक मटेरियल या DNA के अमाउंट की, तो हम यूं सोच रहे हैं कि एक सेट के अंदर ये जो आपका एक एन का सेट है इसके अंदर सी अमाउंट ऑफ DNA है, एक एन में सी अमाउंट ऑफ DNA है और दूसरे एन में भी सी अमाउंट ऑफ DNA। ऐसे इमेजिन करो, डिवीजन में आपको हेल्प होने वाली है तो मैं आपको इनिशियली ये चीज़ें बता रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर DNA आप क्या कहोगे, इस सोमैटिक सेल में कितना है, टू सी, क्योंकि एक एन के अंदर भी अमाउंट कितना है सी, अगर हम मान के चल रहे हैं कि इनिशियली, और दूसरे के अंदर भी सी, तो डिप्लॉइड कंडीशन में कितना अमाउंट ऑफ DNA हो गया आपके पास, टू सी हो गया। क्लियर? कोई कंफ्यूजन इस चीज में मुझे नहीं लगता होनी चाहिए, है ना। ये तीनों चीजें यहाँ पर क्लियर है। अब मुझे बताओ, आपका सेल एस फेस में आया और आपका DNA हो गया रेप्लिकेट, DNA हो गया रेप्लिकेट। अब मैं इसको ड्रॉ करती हूँ, यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक और पेज लेते हैं और इसको ड्रॉ करते हैं। अब फिर से आपके पास यहाँ पर ये आपका सेल है, ये आपका फिर से सेल है, सेल के अंदर ये आपके फिर से क्रोमोसोम्स हैं। अब डिवाइड डबल हो चुका है, अब आपका DNA रेप्लिकेट हो चुका है, तो जो ये आपके पास सिंगल क्रोमेटिड थे अब ये डबल हो चुके हैं, है ना। क्रोमोसोम का नंबर अभी भी 46 ही है। अभी देखते हैं, अभी हम इन चीज़ों को इन चीज़ों को अभी हम कर लेते हैं, ठीक है। ये भी कहाँ तक जा रहे हैं, ये भी कहाँ तक जा रहे हैं, 23 हैं, और ये भी आपके पास 23 हैं। तो अभी कुछ क्वेश्चंस का आंसर कीजिए, कुछ क्वेश्चंस का आंसर कीजिए। यहाँ पर मुझे बताइए प्लॉइडी, प्लॉइडी क्या है, अभी भी टू एन है। फिर मुझे क्रोमोसोम का नंबर बताइए, क्रोमोसोम का नंबर बताइए कितना है, अभी भी 46 है, अभी भी 46 है। दो सेट्स हैं इसलिए टू एन है, डबल हो चुका है। देखिए क्रोमेटिड्स डबल हो चुकी हैं। यहाँ पर अगर मैं लिखती हूँ ploidy two N, chromosomes 46, DNA two C और क्रोमेटिड्स मुझे बताइए, एक क्रोमोसोम कितने क्रोमेटिड्स का बना हुआ है, वन। एक क्रोमोसोम कितने क्रोमेटिड्स का बना हुआ है, वन, ठीक है। अब यहाँ पर बताइए प्लॉइडी कितनी, टू एन, क्रोमोसोम 46, DNA, DNA बताइए। अब इधर पहले सी था, इधर सी था, डबल हो गया, इधर भी एक और सी आ गया, इधर भी एक और सी आ गया, तो जो पहले टू सी था अब वो क्या बन चुका है बेटा, फोर सी। समझ में आया? जो टू सी था वो अब क्या बन चुका है, फोर सी। DNA डबल हो गया रेप्लिकेशन के बाद। और अगर अब मैं क्रोमेटिड्स के बारे में पूछूं तो एक क्रोमोसोम, एक क्रोमोसोम टू क्रोमेटिड्स का बना हुआ है, है ना, टू क्रोमेटिड्स का बना हुआ है, ठीक है। ये क्या हो गई स्टेजेस, ये स्टेजेस हैं बेटा after, after replication, after replication, ठीक है, आफ्टर रेप्लिकेशन ये स्टेजेस हैं। बिफोर रेप्लिकेशन क्या था, बिफोर रेप्लिकेशन क्या था, एक ही पेज पे कर लें, चलो एक ही पेज पे कर लेते हैं। बिफोर रेप्लिकेशन में आपके पास क्या आ रहे थे, आपके पास प्लॉइडी थी, प्लॉइडी थी वही टू एन, क्रोमोसोम्स थे वही 46, वही 46, इसमें चेंज नहीं आया, लेकिन क्रोमेटिड के नंबर में चेंज आ गया। अब एक क्रोमोसोम दो क्रोमेटिड का बना हुआ है, टू क्रोमेटिड्स का बना हुआ है, और DNA, DNA अब फोर सी हो गया क्योंकि रेप्लिकेशन हो गया। तो ये बात हो गई आपकी बिफोर रेप्लिकेशन की, और ये जो कंडीशन है ये है आपकी आफ्टर रेप्लिकेशन की, है ना, आफ्टर रेप्लिकेशन की। इसको आपको ड्रॉ करना है तो यहाँ पर ड्रॉ भी कर लो। ये आपका न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर आपके पास दो सेट हैं लेकिन सिंगल क्रोमेटिड के बने हुए, सिंगल क्रोमेटिड के बने हुए, ठीक है। ये हो गया दोनों में डिफरेंस। एक पेज पे हमने कर लिया तो अब कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये हमने क्यों डिस्कस किया बेटा, क्योंकि इससे क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है। जैसे कि मैं क्वेश्चन आपको बताती हूँ, आपसे पूछा गया एक सोमैटिक सेल है और उस सोमैटिक सेल ने अभी अभी अपना एस फेस कंप्लीट किया है, ठीक है। इसका मतलब ही आफ्टर रेप्लिकेशन वाले की बात आपसे कर रहे हैं। और फिर आपसे पूछा गया है कि आपके पास इसी स्पीशीज का एक गैमेट है, आपके पास इसी स्पीशीज का एक गैमेट है, ठीक है। तो इस गैमेट से और इस आफ्टर रेप्लिकेटेड सेल्स में DNA का क्या डिफरेंस होगा ये पूछा गया है, प्लोइडी का क्या डिफरेंस होगा ये पूछा गया। तो गैमेट की प्लोइडी क्या होती है, एन, उसके अंदर एक ही सेट होता है, और यहाँ पर प्लोइडी कितनी है, टू एन। तो आंसर आप क्या कहोगे, जस्ट डबल। और DNA का अमाउंट अगर आपसे पूछा जाए, एक एन में कितना DNA, सी, और यहाँ पर अमाउंट कितना है, फोर सी, तो DNA का डिफरेंस कितना है, फोर टाइम्स। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि इस गैमेट में और सोमैटिक सेल में कितना डिफरेंस है DNA का, कितना डिफरेंस है प्लॉइडी का। तो प्लॉइडी का डिफरेंस आ रहा है ट्वाइस, क्योंकि गैमेट होता है एन, यहाँ पर है टू एन, तो डिफरेंस आ गया किसका, ट्वाइस का। गैमेट में अमाउंट ऑफ DNA कितना है, सी, एक एन का एक सी हम लोग मान के चलते हैं, है ना। अब यहाँ पर देखिए सी सी मतलब एक क्रोमेटिड का आप एक सी मान के चलते हो, यहाँ पे इसको आप यहाँ से हटा लीजिए, यहाँ से हटा लीजिए, ठीक है, यहाँ लिख दीजिए। तो अमाउंट ऑफ DNA कितना है गैमेट के अंदर, सी हो रहा है, एक प्लॉइडी के अंदर हम सी गिन रहे हैं, और यहाँ से सी किस में जा रहा है, फोर सी में, तो क्या चेंज आ गया, फोर टाइम्स का। ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो I hope ये वाला कंसेप्ट आपका क्लियर हो। एक क्रोमेटिड का एक सी मान के चलना, ऐसे सारे क्वेश्चंस आप आराम से सॉल्व कर पाओगे, ठीक है जी। ये बात हो गई, ये बात आप लोगों ने अच्छे से समझ ली। अब ये पॉइंट्स आपको आते हैं, बस हमको क्विकली से रिवाइज करना है। देखिए जीवन फेस क्या है, आपका गैप वन फेस है, ये पहला ग्रोथ फेस है, ये इंटरवल है Mitosis के बीच में और DNA रेप्लिकेशन के बीच में। बिल्कुल यहाँ पर सेल मेटाबॉलिकली एक्टिव होता है, मशीनरी अपने आप को रेडी कर रही है DNA रेप्लिकेशन में जाने के लिए। DNA रेप्लिकेशन में जो सिंथेसिस होना है उस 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 रेप्लिकेशन के लिए जो आरएनए और प्रोटीन चाहिए उनका सिंथेसिस ग्रोथ वन या गैप वन फेज में हो जाता है। फिर आपका सिंथेसिस फेस, आपका एस फेस आता है, जो कि बेटा लॉन्गेस्ट फेस है Interphase का, लॉन्गेस्ट फेस है। इसको ना हम इस कलर से कर लेते हैं, इसको हम इस कलर से कर लेते हैं। तो ये लॉन्गेस्ट फेस है बेटा Interphase का, ठीक है। फिर आपका नीट का क्वेश्चन है कि इस फेस में DNA रेप्लिकेशन या सिंथेसिस हो रहा है, एस फेस में DNA रेप्लिकेशन या सिंथेसिस हो रहा है। फिर क्या आ रहा है, amount of DNA per cell double हो जाएगा। बिल्कुल हमने अभी देखा, पहले बिना रेप्लिकेशन के DNA का अमाउंट कितना था, टू सी, बाद में कितना हो जाता है, फोर सी। तो सोमैटिक सेल में टू सी और रेप्लिकेशन के बाद कितना हो जाता है, फोर सी। गैमेटिक सेल में कितना था, सी। अगर आप चाहते हैं तो हम ये सारी चीजें एक पेज पे लिख भी लेंगे। एनिमल सेल्स में बताइए, उसके बाद क्या कह रहे हैं कि एनिमल सेल्स में रेप्लिकेशन न्यूक्लियस के अंदर होता है, वहीं पे जो आपका DNA है उसका अमाउंट हो जाता है डबल। फिर आती है आपकी गैप टू फेस, उसके बाद आपका माइटोटिक फेस आना है, इसलिए ये सेकेंड ग्रोथ फेस है। यहाँ से सेल ग्रोथ कंटिन्यू होगी, जो आरएनए और प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है उनका सिंथेसिस होगा, सेल Mitosis के लिए प्रिपेयर होगा। अब रेप्लिकेशन हो चुकी है तो आप उस स्टेज में हो, ये हम पढ़ चुके हैं। अब आप उस स्टेज में हो जहाँ पे आपका अमाउंट ऑफ DNA कितना हो चुका है बेटा, फोर सी हो चुका है, है ना। और पहले कितना था, टू सी था। अभी आपका देखिए अगेन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसलिए मैं कह रही थी इन चीज़ों से क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है। तो ये सी, ये अमाउंट ऑफ DNA, प्लॉइडी, ये एकदम आपको ढंग से अपने दिमाग में क्लियर रखना है, है ना। मैं आप लोगों के लिए एक चार्ट यहाँ पर बना देती हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। हम एक चार्ट बना लेते हैं। हम क्या करते हैं, तीन सेल्स ले लेते हैं। एक हम ले लेते हैं सोमैटिक सेल्स, ठीक है, सोमैटिक सेल्स। एक हम कैटेगरी ले लेते हैं somatic cells after replication, somatic cells after S phase, मतलब एस फेस हो चुका है, DNA का रेप्लिकेशन हो चुका है, ठीक है। और तीसरा हम ले लेते हैं गैमेटिक फेस, है ना, मतलब गैमेटिक सेल्स, ठीक है। अब एक एक करके आप लोग बताइए तो साथ में रिवीजन भी हो जाएगी और हम सारा टेबल यहीं पर कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। ये लीजिए, ठीक है, ये हो गया आपके सोमैटिक सेल्स, ये आपके somatic cells after S phase, और ये बात होगी आपके गैमेटिक सेल्स की, है ना। हम यहीं पे टेबल कंप्लीट बना लेते हैं, ठीक है जी। चलो चलो, तो हम पहली चीज क्या बात कर लेते हैं अबाउट प्लॉइडी। पहली हम बात कर लेते हैं प्लॉइडी के बारे में। आप मुझे बताइए सोमैटिक सेल की क्या प्लॉइडी होती है? सोमैटिक सेल्स के पास दो सेट्स हैं, टू एन। सोमैटिक सेल्स के पास आफ्टर एस फेस भी टू एन ही है, कोई चेंज नहीं आया। गैमेटिक सेल के पास एक ही सेट होता है एन। क्लियर? नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हम किसकी बात कर लेते हैं? क्रोमोसोम्स की बात कर लेते हैं या क्रोमेटिड्स की बात कर लेते हैं। क्रोमेटिड्स इन क्रोमोसोम्स की बात कर लेते हैं। इसको यहाँ से हटाते हैं और इसको थोड़ा सा यहाँ बनाते हैं, ठीक है, ठीक है। तो हम किसकी बात कर लेते हैं? क्रोमेटिड्स की। क्रोमेटिड्स की बात कर लेते हैं। तो अगर मैं सोमैटिक सेल्स की बात करूं सोमैटिक सेल्स की बात करूं, है ना, आपका टेबल अच्छे से यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, फिर आपको कोई कंफ्यूजन नहीं आएगा बेटा, ठीक है। तो क्रोमेटिड्स की बात करते हैं। अच्छा, सोमैटिक सेल्स के अंदर एक क्रोमोसोम कितने क्रोमेटिड्स का बना हुआ है? वन। एस फेज के बाद क्रोमेटिड कितने हो गए? डबल, ठीक है। गैमेटिक सेल्स के अंदर भी क्या बना हुआ है? एक क्रोमोसोम एक ही क्रोमेटिड का बना हुआ है, ठीक है। तीसरी बात कर लेते हैं। तीसरी बात हमें करनी है DNA के अमाउंट की। किसकी बात करनी है? DNA के अमाउंट की। तो सोमैटिक सेल्स में जो DNA का अमाउंट है टू एन के अंदर, वो कैसा है? वो कैसा है? टू सी। वो कैसा है? Two C. सोमैटिक सेल्स में एस फेज के बाद वो डबल हो जाएगा और कैसा आ जाएगा? फोर सी। कैसा आ जाएगा? Four C. और गैमेटिक सेल्स के अंदर कैसा होगा बेटा? सिर्फ सी। गैमेटिक सेल्स के अंदर कैसा होगा? सिर्फ सी, ठीक है। ये बात भी हो गई। उसके बाद और क्या चीज़ हमको देखनी थी? प्लॉइडी देखनी है, क्रोमेटिड्स देखने हैं, DNA का अमाउंट देखना है और क्रोमोसोम्स तो आपने कर लिया, ठीक है। तो इतना ही टेबल आपको याद रखना है, इससे आपके सारे क्वेश्चंस ऑलमोस्ट बन जाएंगे। जैसे आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया था, एक गैमेटिक सेल है और एक आपके पास सेल है जिसने अभी अभी अपना एस फेज क्लियर किया है, और आपसे पूछा था प्लॉइडी, आपसे पूछा था प्लोइडी में कितना चेंज आया है और आपसे पूछा था अमाउंट ऑफ DNA में कितना चेंज आया है। तो आंसर देना था प्लोइडी डबल हुई है और अमाउंट ऑफ DNA फोर टाइम हुआ है। तो इस टेबल से आप उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो ये टेबल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपका काम हमने आसान कर दिया, यहाँ से आप इसको पढ़ लेना, ठीक है। चलो अब हम क्या करते हैं, माइटोटिक फेज को फाइनली शुरू करते हैं। इनिशियल पोर्शन आपने देख लिया, थोड़ा टाइम टेकिंग था, लेकिन अब चीज़ें समझ में आ गई तो अब फेज ईजी हो जाने वाला है, ठीक है। क्विकली खत्म कर लेते हैं हम किसको, माइटोटिक फेज को। किसको कंप्लीट कर लेते हैं बेटा, माइटोटिक फेज को। अच्छा, माइटोटिक फेज में डिवीजन होगा, अब फाइनली डिवीजन होगा। तो पहले आप देखोगे न्यूक्लियस का डिवीजन, जब न्यूक्लियस प्रॉपरली डिवाइड हो जाएगा फिर आप देखोगे सेल का डिवीजन। तो पहली स्टेज इनके अंदर आप देखते हो कैरियोकाइनेसिस की, दैट इज न्यूक्लियर का डिवीजन, फिर आप देखते हो साइटोकाइनेसिस, दैट इज साइटोप्लाज्म का डिवीजन। चार फेज में, चार फेज में आपको ये पढ़ना है। पहला फेज Mitosis का होता है प्रोफेज, फिर आता है मेटाफेज, फिर आता है एनाफेज, फिर आता है टीलोफेज। एक एक करके हम इसको देख लेते हैं। अच्छा, Mitosis में होता क्या है बेटा, इक्वेशनल डिवीजन होता है। Mitosis में क्या होता है, one cell divides into two daughter cells, है ना, टू डॉटर सेल्स, ठीक है। और Mitosis के बारे में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये इक्वेशनल डिवीजन है, इक्वेशनल डिवीजन है। इक्वेशनल डिवीजन इस डिवीजन को क्यों कहते हैं, क्योंकि इस डिवीजन के बाद, इस डिवीजन के बाद amount of chromosome in the parent cell and the progeny cell या फिर डॉटर सेल क्या होता है, सेम। इक्वेशनल डिवीजन क्यों कहते हैं, क्योंकि इसके अंदर amount of chromosome in parent and progeny is same. Amount of chromosome In parent and progeny cells या फिर daughter cells, progeny cells are same, ठीक है, इसीलिए इसको क्या बोल रहे हो, इक्वेशनल डिवीजन। हमारे अंदर Mitosis हमें कहाँ देखने को मिलता है, जनरली सोमैटिक सेल्स में, है ना। जनरली आपको ये बेटा कहाँ मिलेगा ये डिवीजन, सोमैटिक सेल्स में, सोमैटिक सेल्स में, ठीक है। उसके बाद भी अगर आप बात करो तो जनरली डिप्लोइड सेल्स जो होते हैं, डिप्लोइड प्लोइडी वाले, वो Mitosis शो करते हैं, है ना। एनिमल्स की अगर आप बात करोगे तो डिप्लॉइड सेल्स Mitosis शो करते हैं, diploid cells generally mitosis show करते हैं, लेकिन कुछ लोअर प्लांट्स में, कुछ लोअर प्लांट्स में बेटा हैप्लॉइड सेल्स में भी Mitosis देखने को मिलता है, ठीक है, उनके अंदर हैप्लॉइड सेल्स भी Mitosis शो करते हैं। तो ये बेसिक चीज़ें Mitosis के बारे में जो आपको पता होनी चाहिए थी। अब इस डिवीजन का मकसद आपको पता चल चुका है कि जो दो डॉटर सेल बनेंगे उनमें हमें अमाउंट ऑफ क्रोमोसोम चेंज नहीं होने देना। अमाउंट ऑफ क्रोमोसोम कहिए या नंबर ऑफ क्रोमोसोम कहिए, है ना, तो उसको नंबर ऑफ क्रोमोसोम भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। इसको यहाँ पर नंबर ऑफ क्रोमोसोम कर दो कि उसको हमको चेंज होने नहीं देना और वो अब हमको मेक श्योर करना है। तो एक एक करके हम ये सारे स्टेप्स देख लेते हैं, प्रोफेस, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज। तो शुरू करते हैं बेटा हम लोग किससे, प्रोफेस से। अब प्रोफेस जो है सबसे पहली फेज है, प्रोफेस साथ में लॉन्गेस्ट फेज भी होती है ना, चार फेज आप पढ़ने वाले हो तो प्रोफेज उनमें से लॉन्गेस्ट फेज होगी, ठीक है। अब प्रोफेज के अंदर क्या है, अभी अभी आपका एस और जी टू फेज हुआ है, उसके बाद आपका प्रोफेज आया है। तो प्रोफेज में अभी आपका क्रोमेटिन कंडेंस होना स्टार्ट है, इससे पहले क्रोमेटिन की फॉर्म में था, ठीक है। आपके सेंट्रियोल्स अपोजिट पोल्स की तरफ मूव करने लगते हैं और क्रोमोसोम कंडेंसेशन शुरू होती है। तो धीरे धीरे आपको कुछ क्रोमोसोम्स की विजिबिलिटी यहाँ पर पड़ेगी, है ना। तो आप इसके पॉइंट्स यहाँ पर लिख सकते हैं बेटा कि अब क्या होगा, क्रोमोसोम्स कंडेंस होना स्टार्ट होते हैं, क्योंकि इससे पहले क्रोमेटिन के फॉर्म में थे। जब प्रोफेज आपका डिवीजन फेज स्टार्ट होता है तो क्रोमोसोम कंडेंसेशन बिगिंस। पहली चीज क्या आ रही है, क्रोमोसोम कंडेंसेशन बिगिन हो गया जी। दूसरी चीज जो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वगैरह डिसइंटीग्रेट होनी स्टार्ट होती है। जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है अभी तक इंटैक्ट है, प्रोफेस में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वैसे इंटैक्ट रहेगी, है ना, ये बात आप लिख लीजिए। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अभी इस प्रोसेस में इंटैक्ट है, बट वो डिसइंटीग्रेट होना स्टार्ट होगी, ठीक है। और आपके next phase that is metaphase में आपको न्यूक्लियर एनवेलप नहीं दिखेगा, वो कंप्लीटली डिसइंटीग्रेट हो चुका होगा। तो डिसइंटीग्रेशन स्टार्ट वर्ड आप यहाँ पर लिख सकते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का डिसइंटीग्रेशन स्टार्ट होगा, ऐसा वर्ड हम यहाँ पर लिख सकते हैं। प्रोफेस को समझने के लिए दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। आपके पास होती है अर्ली प्रोफेस, आपके पास होती है लेट प्रोफेस। अर्ली प्रोफेस में क्रोमेटिन का कंडेंसेशन हो रहा है। आपके पास अब जो क्रोमोसोम्स हैं वो डबल क्रोमेटिड्स के बने हुए हैं, लेकिन अर्ली प्रोफेस में अभी ये एंटेंगल्ड है, दोनों क्रोमेटिड्स आपको इतना अच्छे से अलग-अलग नहीं दिख रहे हैं ना। ये देखिए, कुछ क्रोमोसोम में तो आपको एक ही क्रोमेटिड दिख रहा है, देख पा रहे हैं, कुछ में आपको दो क्रोमेटिड दिख रहे हैं पर कहीं पर तो एक ही दिख रहा है। तो अभी एंटेंगलमेंट है, कंडेंसेशन स्टार्ट हुआ है। तो इसके नीचे हम एक पॉइंट लिख लेते हैं कि कंडेंसेशन स्टार्ट हुआ है क्रोमोसोम्स का अर्ली प्रोफेस में।
कंडेंसेशन बिगिन हुआ है, तो अभी आपको टू क्रोमेटिड्स उतने क्लियरली नहीं दिख रहे। तो यहाँ पर हम एक पॉइंट और लिख सकते हैं कि two chromatids, two chromatids begin to be visible, है ना, दिखने लगेगा आपको धीरे धीरे क्योंकि कंडेंसेशन हो रहा है। तो हम क्या लिख सकते हैं, two chromatids begin to be visible, वो शुरू हो रहे हैं अभी आपको विजिबिलिटी दिखाने के लिए, ठीक है। लेट प्रोफेस में आप क्या देख सकते हैं, लेट प्रोफेस में आप देखिए यहाँ पे आपका सेंट्रियोल जो न्यूक्लियस के पास थे अब वो दोनों पोल्स पे जाने लगेंगे, उसमें से आपके माइक्रोट्यूब्यूल्स बनना, उनके फाइबर्स आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो एस्ट्रल रेस की फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिखेगी। तो यहाँ आप क्या लिख सकते हैं, एस्ट्रल रेस की फॉर्मेशन किन से, सेंट्रियोल से। तो एस्ट्रल रेस की फॉर्मेशन फ्रॉम सेंट्रियोल यहां से स्टार्ट होती है। In astral rays, astral rays plus आपके सेंट्रियोल को मिलकर क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता है, एस्ट्रल कहा जाता है। तो यहाँ पर एस्ट्रल आपको दिखने लगेगा, ये देखिए माइक्रोट्यूब्यूल्स बनने स्टार्ट हो गए, एस्ट्रल रेज आनी स्टार्ट हो गई, सेंट्रियोल्स पोल्स पे जा चुके हैं, अब उन्होंने cell division करना है। इन एस्ट्रल रेज में स्पिंडल फाइबर जब ये बनेंगे तो ये हर क्रोमोसोम के काइनेटोकोर से अटैच होंगे। हमने पढ़ा था सेंट्रोमियर के बाहर एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर है काइनेटोकोर, है ना, तो उन काइनेटोकोर से अटैच होंगे और फिर आप ये दोनों क्रोमोसोम्स अलग अलग होंगे दोनों डॉटर सेल्स के लिए। तो प्रोफेस में आपको क्या देखने का मिला, देखिए न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का डिसइंटीग्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, वैसे यहाँ पर इंटैक्ट रहेंगी, क्रोमोसोम्स कंडेंस हो रहे हैं धीरे धीरे, स्पिंडल फाइबर पोल्स की तरफ मूव कर रहे हैं, ये पॉइंट भी लिख लेते हैं, spindle fibres move towards the pole, है ना। अर्ली प्रोफेस में कंडेंसेशन स्टार्ट है तो दो क्रोमेटिड्स आपको अलग अलग दिखने स्टार्ट होंगे और लेट प्रोफेस में एस्ट्रल रेज बनती हैं, ठीक है। ये बात हो गई किसकी बेटा, प्रो। अब प्रोफेस में कंडेंसेशन वर्ड बहुत से बच्चों को समझ नहीं आता, तो उसको एक्सप्लेन करने के लिए हमने यहाँ पर आपके लिए एक डायग्राम लिया हुआ है। देखिए ये आपका DNA है, है ना। अब ये DNA बहुत लंबा है, थ्रेड क्रोमेटिन थ्रेड की फॉर्म में प्रेजेंट होता है जब डिवीजन फेज में नहीं होता। इतनी लंबी थ्रेड को छोटू से न्यूक्लियस में पूरा करने के लिए किसके अराउंड रखा गया है, हिस्टोन प्रोटीन्स के अराउंड। ये आपके हिस्टोन प्रोटीन्स जिनके अराउंड लपेटते हैं आपके DNA को, स्ट्रक्चर्स को क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोसोम्स बोलते हैं, है ना। ये सब चीजें हमने सेल में डिटेल में पढ़ी हैं, इसलिए मैं कह रही थी वो चैप्टर थोड़ा पढ़ के आइएगा वहां से, ठीक है। तो अब न्यूक्लियोसोम से क्या बनेगा, आपका क्रोमेटिन फाइबर है पूरा। अब जब हम डिवीजन की बात कर रहे हैं तो ये क्रोमेटिन इतनी लंबी थ्रेड थी, ये कंडेंस हो हो के हो हो के हो हो के किसमें कन्वर्ट हो चुकी है, क्रोमोसोम्स में, है ना। इस तरीके से हमारे पास two n pair of chromosomes हो जाते हैं। जनरली जो सिंगल क्रोमेटिड के थे, लेकिन क्योंकि एस फेस हो चुका है तो डबल क्रोमेटिड है, है ना। मटेरियल अब हमारे पास एक क्रोमेटिड ना होके डबल क्रोमेटिड है, और इसी वजह से जो अमाउंट ऑफ DNA है वो भी क्या है, डबल है ना, डबल है, दो क्रोमेटिड्स हमारे पास यहाँ पर है। तो इसी को आप क्या बोल रहे हो, थ्रेड को कंडेंस करके क्रोमोसोम की फॉर्म में लाना है, इस कंडेंसेशन, ठीक है। समझ में आया, क्लियर हुआ?
नेक्स्ट स्टेज पढ़ लेते हैं बेटा। नेक्स्ट हमारे पास क्या आ रहा है, मेटाफेज आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्या आ रहा है हमारे पास, मेटाफेज आ रहा है। तो मेटाफेज के अंदर जो प्रोफेज में शुरू हुआ था वो सब यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। चलो एक एक करके हम ये पॉइंट्स लिख लेते हैं मेटाफेज के बारे में। सबसे पहली चीज़ जो मेटाफेज में कंप्लीट हो जाती है वो है क्रोमोसोम की कंडेंसेशन। अब ये कंडेंसेशन होना आपके, ये कंडेंसेशन होना आपके प्रोफेज में स्टार्ट हो गया था। पहली चीज़ क्या आ रही है, कंडेंसेशन कंप्लीट, ठीक है, लिख देते हैं हम यहाँ पे कंडेंसेशन कंप्लीट। जो कंडेंसेशन आपके प्रोफेस में शुरू हुई थी, धीरे धीरे दोनों क्रोमेटिड अलग दिखने शुरू हुए थे, लेकिन यहाँ पर कंडेंसेशन हो जाती है कंप्लीट, जिससे एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर आता है कि आपको बेस्ट विजिबल क्रोमोसोम्स यहाँ पर मिल जाएंगे। बेस्ट विजिबल फॉर्म में आपको एकदम क्लियर कंडेंस क्रोमोसोम अगर आप माइक्रोस्कोप से देखोगे तो आपको किस स्टेज में मिलेंगे बेटा, आपको ये मिलेंगे मेटाफेज वाली स्टेज में, ठीक है। ये बात क्लियर हुई, बेस्ट विजिबल क्रोमोसोम्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। उसके बाद और क्या शुरू हुआ था बताइए मुझे। और प्रोफेज में शुरू हुआ था न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का डिसइंटीग्रेट होना। तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कंप्लीटली डिसइंटीग्रेट हो चुकी है, इसीलिए न्यूक्लियर एनवलप इस स्टेज में एब्सेंट है, ठीक है। अंदर के ऑर्गेनल्स डिसइंटीग्रेट हो चुके हैं, अंदर के ऑर्गेनल्स डिसइंटीग्रेट हो चुके हैं, ई आर, गोल्गी बॉडीज, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया, कुछ भी नहीं मिलेगा, सब डिसइंटीग्रेट हो चुका है। धीरे धीरे सारे ऑर्गेनल, अब धीरे धीरे सेल खत्म करना है बेटा, है ना। ऑर्गेनल्स जाएंगे, आपका न्यूक्लियस डिवाइड होगा, फिर वो दोबारा से मेम्ब्रेन बनेगी, तो न्यूक्लियर एनवेलप आपकी डिसइंटीग्रेट हो चुकी है, अब एब्सेंट है, है ना। आपके सारे ऑर्गेनल्स डिसइंटीग्रेट हो चुके हैं, तो ये सारी चीज़ें कंप्लीट हो गई आपकी मेटाफेज में। और बेस्ट विजिबिलिटी आपको कंडेंस्ड क्रोमोसोम्स की यहाँ पर मिलती है अगर आप माइक्रोस्कोप से देखें तो। ये जो क्रोमोसोम्स हैं मेटाफेज के अंदर एकदम इक्वेटर वाली पोजीशन पर एक लाइन में आकर अरेंज हो जाते हैं। आपके 46 के 46 क्रोमोसोम्स आप इमेजिन कीजिए कि वो टू एन सारे के सारे दो दो क्रोमेटिड्स वाले एकदम सेंटर प्लेट पर आकर अरेंज हो गए, और जो आपके आपके सेंट्रियोल कॉर्नर पे गए थे उनके स्पिंडल फाइबर बनने शुरू हुए थे, वो स्पिंडल फाइबर की फॉर्मेशन भी पूरी हो गई। वो स्पिंडल फाइबर आपके सेंट्रियोल से शुरू होकर अब आपके आपके क्रोमोसोम के काइनेटोकोर से अटैच हो चुके हैं। ये क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में भी आया है। देखिए spindle fibre from both poles, दोनों पोल्स पे स्पिंडल फाइबर्स बन रहे हैं सेंट्रियोल से, ये किससे कनेक्ट हो जाएंगे, आपके क्रोमेटिड से, क्रोमोसोम्स के क्रोमेटिड से। कहाँ पे, उनके रिस्पेक्टिव काइनेटोकोर पे, सेंट्रोमियर पे नहीं बेटा, ये क्वेश्चन गलत मत करना। उस कंस्ट्रक्शन को आप सेंट्रोमियर बोल रहे हो, जो आपको कंस्ट्रक्शन देखने को मिल रही है उसको आप यहाँ पर क्या बोल रहे हो, सेंट्रोमियर। लेकिन इसके पास यहाँ पर, इस सेंट्रोमियर के पास डिस्क शेप यहाँ पर स्ट्रक्चर है जहां से आपके स्पिंडल फाइबर जुड़ते हैं, उन्हें आप क्या कहते हो, काइनेटोकोर। तो क्वेश्चन कभी आए तो स्पिंडल फाइबर किससे अटैच हो रहा है, आपके काइनेटोकोर से, ठीक है। तो ये स्पिंडल फाइबर वाला पॉइंट भी सबको याद रहेगा कि वो फॉर्मेशन यहाँ पर कंप्लीट हो गई। स्पिंडल फाइबर्स दो तरीके के मिल रहे हैं, वो जो कि क्रोमोसोम के काइनेटोकोर से जुड़ रहे हैं तो उनको आप बोल रहे हो काइनेटोकोर माइक्रोट्यूब्यूल। कुछ स्पिंडल फाइबर इन दोनों एरियाज से बेटा निकल रहे हैं, यहाँ से और यहाँ से, और एक दूसरे को ही जाकर जुड़ जा रहे हैं, है ना, काइनेटोकोर से नहीं जुड़ रहे, यहाँ से निकले, यहाँ से निकले, खुद को ही जुड़ गए, तो उनको आप क्या बोलते हो? पोलर माइक्रोट्यूब्यूल्स। क्या बोलते हो? पोलर माइक्रोट्यूब्यूल्स। सेंट्रियोल आपने देख लिए, ठीक है। एक और पॉइंट अगर हमको यहाँ पर लिखना है तो हम किसके बारे में लिख लेते हैं? मेटाफेज प्लेट। वो एक इंपॉर्टेंट फीचर है। यहाँ पे आपको ऑर्गेनल्स नहीं मिलेंगे, आपका क्रोमोसोम कंप्लीटली कंडेंस हो चुका है, बेस्ट विजिबल स्टेट में है। स्पिंडल फाइबर्स आपको दो तरीके के मिल रहे हैं, काइनेटोकोर और पोलर माइक्रोट्यूब्यूल्स अटैच्ड हैं, है ना, ताकि फर्दर अब नेक्स्ट एनाफेज में वो खींचने वाले हैं अलग अलग, तो वो हो जाएगा। और मेटाफेज प्लेट यानी कि इक्वेटर पे अरेंज हो जाएंगे, इक्वेटोरियल एक तरीके से क्या बोल सकते हो, अरेंजमेंट ऑफ क्रोमोसोम्स, एक लाइन में वो अरेंज हो जाते हैं और ये अरेंजमेंट आपको यहाँ देखने को मिलती है, अरेंजमेंट ऑफ क्रोमोसोम, ठीक है, है ना, अरेंजमेंट ऑफ क्रोमोसोम, ठीक है, ये बात हो गई clear, equatorial arrangement of chromosome, done. Metaphase के बाद आता है बेटा आपके पास एनाफेज, है ना, आपके पास आता है एनाफेज। ये सबसे शॉर्टेस्ट फेज है। एनाफेज जो होता है ये होता है शॉर्टेस्ट, अरे भाई एनाफेज जो होता है ये होता है आपका शॉर्टेस्ट फेज। अभी पेन भी कभी कभी पढ़ना नहीं चाहता है, बताइए। शॉर्टेस्ट फेज कैसा फेस है आपके पास? शॉर्टेस्ट फेस है। एनाफेज के अंदर अब जो है आपका सेंट्रोमियर लॉन्गिट्यूडनली डिवाइड करता है। एनाफेज के अंदर your centromere divides longitudinally, longitudinally, ये देखिए अभी समझ लेते हैं इसको अगर आपको नहीं समझ में आया तो। ये आपके पास एक आर्म थी, ये आपके पास दूसरी आर्म थी, राइट, क्लियर? यहाँ तक सब बच्चे फॉलो कर रहे हैं। ये आपका सेंट्रोमियर है, सब बच्चे फॉलो कर रहे हैं। यहाँ पर लॉन्गिट्यूडनली अगर मैं कट कर दूं, एक क्रोमेटिड इस एंड पे आ जाए और दूसरा क्रोमेटिड इस एंड पे आ जाए, तो लॉन्गिट्यूडनली सेंट्रोमियर डिवाइड होगा, क्योंकि दोनों तरफ से जो स्पिंडल फाइबर अटैच्ड है वो एक एक पोल की तरफ खींचने की क्रोमोसोम को कोशिश करेंगे। क्रोमोसोम कितने क्रोमेटिड का बना है? दो क्रोमेटिड का, क्योंकि आपका DNA क्या हुआ था? डबल। अब हम क्या चाहते हैं? इक्वेशनल डिवीजन चाहते हैं। इक्वेशनल डिवीजन मतलब हम नंबर ऑफ क्रोमोसोम तो चेंज होने नहीं देना चाहते, है ना। देखिए बेटा इसको समझिए, यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये क्रोमोसोम्स आप मान लीजिए, मान लेते हैं इस तरीके से कि ये वाले क्रोमोसोम्स टोटल 46 के 46 एक प्लेट पर आ गए, 46 के 46 एक प्लेट पर आ गए। उन 46 का एक क्रोमेटिड ऊपर चला गया, एक क्रोमेटिड नीचे चला गया। तो अगर आप अब यहाँ पर इस सेल को देखेंगे तो आपको यहाँ पर भी एक पोल पे, है ना, और यहाँ पर आ गए आपके दूसरे पोल पे। तो इस पोल पे भी आपको 46 क्रोमोसोम्स मिलेंगे, इस पोल पे भी आपको 46 क्रोमोसोम्स मिलेंगे। यही तो हम चाहते हैं इक्वेशनल डिवीजन में कि अब जब ये चीज सेल यहाँ पे डिवाइड होगा, दो न्यूक्लियस बनेंगे, तो जो दो नए सेल्स बने दोनों में ही कितने हो, सेम पेरेंट जितने 46 हो। डिफरेंस क्या आया कि आपने डिवीजन के बाद जो क्रोमोसोम्स आपके पास 46 थे वो दो क्रोमेटिड वाले थे, एनाफेज में अलग हो जाने के बाद इस पोल पे भी 46 आ जाएंगे, इस पोल पे भी 46 आ जाएंगे, लेकिन एक क्रोमेटिड के बने हुए। तो वापस आपका DNA का अमाउंट जो 4C हुआ था तो वापस कैसा हो जाएगा, 2C हो जाएगा और एकदम सेम पेरेंट जैसी सिचुएशन आपके पास क्रिएट हो जाएगी। ठीक है, आई होप सब बच्चों को ये चीज़ समझ में आई हो। ये बात हो गई आपकी एनाफेज की, है ना। जो सिस्टर क्रोमेटिड्स थे, जो आपस में अटैच्ड आपके सिस्टर क्रोमेटिड्स थे, वो अपोजिट पोल की तरफ इसमें मूव करते हैं, जिसकी वजह से 46 और 46 दोनों पोल पर आ जाएंगे, यानी इक्वल अमाउंट दोनों पोल पर आ जाएंगे, लेकिन अमाउंट ऑफ DNA भी अब हाफ हाफ हो जाएगा। इसीलिए तो डबल किया था, इस स्टेज के लिए ही उसको डबल किया था। एनाफेज के बाद आती है आपकी लास्ट फेज जो कि होती है टीलोफेज, जो कि होती है टीलोफेज। अब यहाँ पर it's just opposite of prophase, लिखिए जी, क्वेश्चन भी आया आपका, it's just opposite, opposite to prophase. ऐसा क्वेश्चन था, which of the following phase is just opposite to that of prophase. तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा आपका टीलोफेज। आपके प्रोफेज में आपकी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट होना स्टार्ट हुई थी, है ना, टूटना स्टार्ट हुई थी। आपके जो ऑर्गेनल्स थे माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी बॉडीज, वो धीरे धीरे डिसइंटीग्रेट होना स्टार्ट हो गए थे, टूटना स्टार्ट हो गए थे। तो टीलोफेज में जस्ट अपोजिट होता है, वापस नई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बन जाएगी, क्योंकि आपके क्रोमोसोम्स इक्वल इक्वल एक एक क्रोमेटिड में ऊपर चले गए थे और नीचे चले गए थे दोनों पोल पे, तो उनके बाहर एक नई न्यूक्लियर एनवेलप बना दी, क्योंकि मकसद तो क्लियर हो चुका है, है ना, तो न्यूक्लियर एनवेलप बन गई। अब वापस आपके क्रोमोसोम्स की कंडेंसेशन हुई थी प्रोफेज में, टीलोफेज में वो वापस डिकंडेंस होकर क्रोमेटिन फाइबर बनने लग जाएंगे, वापस आपका ऑर्गेनल्स आने लग जाएंगे। तो जस्ट अपोजिट चीजें यहाँ पर होती है। देखिए न्यूक्लियस, गोल्गी बॉडी, ईआर वापस आने लग गया, ये भी आपका क्वेश्चन है। क्रोमोसोम वापस डिसइंटीग्रेट, वापस डिकम्पोज होने लग गया, डिकंडेंस होने लग गया, न्यूक्लियर एनवेलप वापस बन गया। तो it's just opposite to prophase, ये आपका पीवाईक्यू है। एक और पीवाईक्यू यहाँ पर गिवन है जिसमें क्या पूछा है आपसे, sequence of events during mitosis. पहले प्रोफेज में कंडेंसेशन होता है, फिर मेटाफेज के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की पूरी डिसअसेंबली कंप्लीट हो जाती है, फिर क्रोमोसोम्स की सेग्रीगेशन होती है आपके एनाफेज के अंदर, और फिर फाइनली आता है टीलोफेज, है ना। अब तो हमने ये सारे पॉइंट्स एक एक करके देख ही लिए और हमारा जो मकसद था वो भी क्लियर हो गया। हमें इक्वेशनल डिवीजन के तहत वापस से सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स, अगर हम 46 मान के चले ह्यूमन में, तो हमें 46 46 ही मिल गए और जैसे हमारे पास थे वैसे ही मिल गए। Two C amount of DNA मिल गया, टू एन और डिप्लॉइड कंडीशन भी मिल गई। इसलिए सोमैटिक सेल्स ज्यादातर माइटोटिक डिवीजन, इक्वेशनल division show करते हैं। तो आई होप ये सारे फेसेस सबको ढंग से यहाँ पर क्लियर हो गए हों with the feature, specific features which are present in them. ठीक है, ये पीडीएफ भी आपको अवेलेबल होगी। अब टीलोफेज हो गया बेटा। टीलोफेज यानी कि अब यहाँ पर आपने क्या देख लिया कि दो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बन गई, यानी हमारा कैरियोकाइनेसिस कंप्लीट, यहाँ पर आपका कैरियोकाइनेसिस कंप्लीट है ना।
कैरियोकाइनेसिस क्या हो गया? कैरियोकाइनेसिस हो गया कंप्लीट। आपकी दोनों न्यूक्लियर एनवेलप बन गई हैं, दोनों न्यूक्लियस अलग हो गए हैं। अब क्या करना है? अब क्या करना है? साइटोप्लाज्म को डिवाइड कर कर दोनों सेल्स को अलग अलग कर देना, यानी हमें क्या करना है? साइटोकाइनेसिस कर देना है। साइटोकाइनेसिस के प्रोसेस में क्या हो रहा है? साइटोप्लाज्म का डिवीजन। क्या हो रहा है? साइटोप्लाज्म का डिवीजन, है ना। न्यूक्लियस डिवाइड हो गया तो उसके बाद साइटोप्लाज्म का डिवीजन करना है। ये प्रोसेस बेटा जब टीलोफेज बिगिन होता है ना, साथ साथ में साइटोकाइनेसिस भी स्टार्ट हो जाता है। तभी तो देखिए यहाँ पर धीरे धीरे आपका सेल कंस्ट्रिक्ट होना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है साइटोप्लाज्म को डिवाइड करने के लिए। तो विद टीलोफेज भी ये जो फेस है आपका स्टार्ट हो जाता है। It starts when telophase is in progress. It starts, लिख लेते हैं, it starts when telophase is in progress, when telophase is in progress, है ना, साथ साथ में ये चलता है। अच्छा, एनिमल्स और प्लांट्स के अंदर साइटोकाइनेसिस के तरीके होते हैं अलग। अगर आप एनिमल सेल की बात करेंगे तो वहां पर क्लीवेज बनता है, फरो बनता है। ये सेल थे, धीरे धीरे क्लीवेज बनने लगेगा, क्लीवेज फरो बनेगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर। ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का पार्ट है, पहले ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऐसी थी, एक साथ थी, अब इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन में धीरे धीरे अंदर की तरफ क्लीवेज बनने लगा। तो पहले क्या हो रहा है बेटा, क्लीवेज फरो अपीयर हो रहा है इन द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ये फरो धीरे धीरे डीप होता रहता है, डीप होता रहता है, डीप होता रहता है और फाइनली साइटोप्लाज्म को दो पार्ट में डिवाइड कर देता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन कवर कर लेती है और दो डॉटर सेल बन जाते हैं। बहुत सिंपल प्रोसीजर होता है आपके एनिमल सेल में, है ना। आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन आ रही है, फरो बना रही है एक्टिन फिलामेंट्स के साथ, ठीक है, फरो बना रही है, वो फरो धीरे धीरे डीप होगा, डीप हो, डीप होता रहेगा और फाइनली साइटोप्लाज्म दो में डिवाइड हो जाएंगे। सिंपल सिंपल क्लीवेज फरो से होता है। प्लांट सेल के अंदर क्या होता है, आपके गोल्गी बॉडी के वेसिकल्स आते हैं, वो बीच में डिपॉजिट होने लगते हैं, वहां से नई सेल वॉल की फॉर्मेशन होती है। जैसे पहले यहाँ पर सेल वॉल थी, अब क्या होगा, आपकी गोल्गी बॉडीज के, आपकी गोल्गी बॉडीज के वेसिकल्स एकदम इक्वेटर पे एक्यूमुलेट होने लगेंगे, उनसे सेल वॉल बनेगी। सेल वॉल हमेशा ग्रोज आउटवर्ड, है ना, अंदर से बनना शुरू होगी और फिर आउटवर्ड वो ग्रो करती है, ग्रो कर कर फाइनली लेटरल वॉल को मीट कर जाती है, फाइनली लेटरल वॉल को मीट कर जाती है, उनसे फ्यूज कर जाती है, है ना। और फ्यूज कर कर क्या बनाती है, सेल प्लेट। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर टर्मिनोलॉजी सेल प्लेट इंपॉर्टेंट है। और फाइनली फिर इस सेल प्लेट से सेल दो में डिवाइड हो जाता है। तो बेसिकली आपको याद रखना है कि एनिमल में जो cell division है, जो साइटोप्लाज्म डिवीजन है, दैट इज थ्रू फरो, और प्लांट्स में जो डिवीजन है that is through cell plate. Cell plate Golgi body के वेसिकल से बनी, अंदर से बाहर की तरफ फाइनली फ्यूजन होने के बाद, और जो एनिमल की सेल थी वो एक्टिन रिंग्स की मदद से प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ही डीप फरो आने से, मतलब क्लीवेज क्रिएट करने से, फरो क्रिएट करने के बाद दोनों साइटोप्लाज्म डिवाइड हो गए। ये बात हो गई किसकी, आपके साइटोकाइनेसिस की। तो हमने Mitosis अच्छे से समझ लिया। अब हम क्या करते हैं, कुछ Mitosis की इंपॉर्टेंस को भी स्टडी कर लेते हैं।
चलो तो हम कुछ सिग्निफिकेंस देख लेते हैं बेटा। अब देखो इतनी देर से Mitosis पढ़ रहे हैं, इतने सारे हम उसके फेजेस पढ़ रहे हैं, कुछ तो इंपॉर्टेंस है तभी ये प्रोसेस ऑफ Mitosis होता है। तो क्या सिग्निफिकेंस है वो देख लेते हैं। पहला सिग्निफिकेंस हमें बताया गया है कि it produce diploid daughter cells with identical genome, है ना, बिल्कुल पेरेंट की तरह डॉटर सेल बनी एकदम आइडेंटिकल और आपको डिप्लॉइड डॉटर सेल्स यहाँ पर मिल गई। मतलब अगर आप कंटिन्यूटी मेंटेन करना चाहते हो सिमिलर जीनोम के साथ तो क्या हेल्प करेंगे, Mitosis हेल्प करेंगे। Mitosis की वजह से आप सेम क्रोमोसोम नंबर मेंटेन करके रख सकते हो और आपके सोमैटिक सेल्स का डिवीजन मेंटेन करके रख सकते हो। अब आप सोमैटिक सेल्स हैं आपकी बॉडी में, है ना, तो उनका आपको डिवीजन मेंटेन करके रखना है। आप नहीं चाहते कोई छेड़खानी हो तो कौन सा डिवीजन करना पड़ेगा, Mitosis करना पड़ेगा। फिर क्या बात की गई है, it helps in the body growth of multicellular organisms. Multicellular organisms के अंदर उनके सेल्स लगातार डिवाइड करें, जैसे उनके अंदर cell division से ही तो ग्रोथ आ रही है, तो वो cell division जो सोमैटिक सेल्स की आपको मेंटेन करके रखनी है बिना क्रोमोसोम के नंबर में छेड़खानी करे, किसी के थ्रू पॉसिबल है, ओनली थ्रू Mitosis, है ना। तो अगर आप बॉडी ग्रोथ मेंटेन करना चाहते हो मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर, क्योंकि उनके अंदर बेटा cell division से ही ग्रोथ होती है मल्टी सेल्यूलर में, है ना। तो अगर आप ग्रोथ चाहते हो थ्रू cell division और क्रोमोसोम का नंबर चेंज नहीं करना तो क्या करना पड़ेगा, Mitosis. तो वहाँ इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंस है। फिर क्या बताया है, continuous growth of plant through the life, है ना। क्या बोल रहे हैं, continuous growth of plant through the life. तो आप सबको पता है कि प्लांट के पास होते हैं मरिस्टेमेटिक सेल्स जो कंटिन्यूसली डिवाइड होते हैं। मरिस्टेमेटिक सेल्स जो कंटिन्यूसली हाईली डिवाइड होते हैं, प्लांट के एकदम टिप पे प्रेजेंट होते हैं, उन सेल्स में भी आप जब कंटिन्यूस ग्रोथ मेंटेन करते हैं दैट इज थ्रू Mitosis. फिर Mitosis की हेल्प क्या होती है, सेल का न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक रेशियो मेंटेन करने में। बेटा न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक रेशियो यानी न्यूक्लियस टू साइटोप्लाज्म रेशियो। आपका सेल है उसमें साइटोप्लाज्म है और उसमें न्यूक्लियस है, तो न्यूक्लियस का साइज और साइटोप्लाज्म का साइज, इनके बीच में एक रेशियो चलता है, एक फिक्स्ड रेशियो चलता है, ठीक है। अलग अलग सेल्स का अलग अलग होता है। अभी आप मेगाकैरियोसाइट्स का देखोगे तो फोर इस टू वन है, तो वो अलग अलग है। अब क्या होगा, जैसे आपका सेल ग्रो करेगा, अब जैसे आपकी सेल ग्रोथ करती है साइटोप्लाज्म का अमाउंट बढ़ता है, न्यूक्लियस का तो साइज बढ़ नहीं रहा, तो उसकी वजह से जो रेशियो होगा वो बिगड़ जाएगा। इमेजिन करो आपका nucleus to cytoplasmic ratio four is to one था, न्यूक्लियस फोर टाइम बढ़ा था साइटोप्लाज्म से, ग्रोथ हो रही है, ग्रोथ हो रही है धीरे धीरे, तो अब साइटोप्लाज्म का अमाउंट वन से मान लो टू हो गया, तो ये ये तो फोर ही रहा, न्यूक्लियस तो फोर ही रहा न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म के रेशियो में, तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया, फोर इज टू टू में, यानी कि टू इज टू वन में। तो आपका जो साइटोप्लाज्मिक रेशियो मेंटेन रहना चाहिए था वो चेंज हो गया, क्योंकि साइटोप्लाज्म का तो अमाउंट बढ़ रहा है। अब हमने क्या करवा दिया, माइटोटिक डिवीजन, तो साइटोप्लाज्म डिवाइड हो गया, तो आपका न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक रेशियो फिर से मेंटेन हो जाएगा। अब जो साइज होगा न्यूक्लियस का वो आपके साइटोप्लाज्म के कंपैरिजन में ज्यादा हो जाएगा और रेशियो वापस मेंटेन हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हुआ।
उसके बाद बेटा सबसे important function cell repair. Cell repair तो हम पढ़ते ही हैं, कहीं भी कोई अगर आपका ऐसे कट लग रही है, इंजरी हो रही है, तो वहाँ सेल डिवाइड कर कर वापस उसको रिपेयर करते हैं। तो सेल रिपेयर में भी Mitosis का फंक्शन है। तो ये सारे इंपॉर्टेंस है, इसीलिए हम Mitosis को स्टडी करते हैं, ठीक है। ये बात होगी आपकी पूरी Mitosis की। अब हम पढ़ेंगे reductional division, that is meiosis. Meiosis में भी Interphase है, फिर डिवीजन फेस है, थोड़ा सा डिफरेंस है वो हम देख लेते हैं। लेकिन Meiosis एक बार में नहीं होता Mitosis की तरह, दो Meiosis होते हैं, Meiosis I और Meiosis II, बीच में गैप आता है ना। तो Meiosis I बेटा थोड़ा सा अलग होता है, Meiosis II बिल्कुल Mitosis जैसा होता है, तो वो ईजी हो जाएगा। Meiosis I थोड़ा सा पढ़ना है, वो हम पढ़ लेते हैं। चलो तो चलो हम क्या बात करेंगे बेटा अब Meiosis I की, ठीक है। अब Meiosis है तो Mitosis क्या था? Equational division. Meiosis क्या होता है? Reductional division. Meiosis को क्या कहते हैं बेटा? Reductional division. Reductional division क्यों कह रहे हैं? तो बिल्कुल Mitosis के अपोजिट काम हो जाएगा। वहां पर आपके अमाउंट ऑफ या नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स रहते थे सेम डॉटर में, है ना, पेरेंट से प्रोजेनी में नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स रह रहे थे सेम। Meiosis को रिडक्शनल डिवीजन इसलिए कहते हैं क्योंकि नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हाफ हो जाते हैं, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स रिड्यूस हो रहे हैं, या फिर आप क्या कह रहे हो कि हाफ हो जा रहे हैं in the progenies from the parents, तो क्या बोल रहे हैं हम इसको? Reductional division. किन में बेटा रिडक्शनल डिवीजन आपको देखने को मिलेगा? जो आपके पास डिप्लोइड जर्म सेल्स हैं, जो आपके पास डिप्लोइड जर्म सेल्स हैं, ये वो सेल्स हैं जो बॉडी में क्या बनाएंगे? गैमेट्स बनाएंगे, है ना। Diploid germ cells meiosis show करते हैं क्योंकि ये वो सेल्स हैं जिन्होंने गैमेट्स बनाने हैं। और गैमेट्स कैसे बनने हैं? हैप्लॉइड। तो अगर हम इस डिप्लोइड जर्म सेल्स को हैप्लॉइड गैमेट्स में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कौन सा डिवीजन होगा? मियोटिक डिवीजन होगा, वही तो रिडक्शनल डिवीजन है, ठीक है। तो आप क्या बोलोगे, Meiosis डिवीजन कौन शो कर रहे हैं? जो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग सेल्स हैं, जो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स हैं, वो अपना जर्म सेल से गैमेट्स बनाने के लिए Meiosis डिवीजन करेंगे। इस Meiosis डिवीजन में एक पेरेंट से चार प्रोजेनीज बनेंगी और नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हो चुके होंगे हाफ, ठीक है। फिर अब ये जो गैमेट्स बने हैं तो एक गैमेट और दूसरा गैमेट जब फ्यूजन कर लेगा तो वापस आपको टू एन मिल जाएगा, तो डिप्लॉइड स्टेज वापस रिस्टोर हो जाएगी। तो diploid stage is restored by fertilization. हम क्या बोल सकते हैं बेटा? हम इसको बोल सकते हैं कि diploid stage, diploid stage is restored after fertilization, है ना। आप आपने हैप्लॉइड बना दिया तो फिर वो हैप्लॉइड गैमेट्स फर्टिलाइजेशन करेंगे ताकि डिप्लॉइड स्टेज को वापस रिस्टोर किया जा सके। Meiosis के अंदर हो क्या रहा है बेटा? Meiosis के अंदर आपको वही सेम स्टेप मिल रहे हैं Mitosis जैसे। प्रोफेस है, मेटाफेस है, एनाफेस है, टीलोफेस है। पहले न्यूक्लियर डिवीजन होगा, फिर साइटोप्लाज्म का डिवीजन होगा। तो पहली बार ये सारे स्टेप हो गए और साइटोप्लाज्म का डिवीजन हो गया। Meiosis में बेटा आपके होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट हो जाते हैं, है ना। वहां पर क्या हो रहा था, आपके सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट हो रहे थे Mitosis में।
यहाँ पर पहले जो आप Meiosis I की बात करेंगे, जब हम Meiosis I की बात करेंगे तो वहाँ पर क्या होता है, ये होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट हो जाते हैं और दो डॉटर सेल्स बनती हैं। फिर साइटोकाइनेसिस हो जाता है। साइटोकाइनेसिस होने के बाद Meiosis II शुरू होता है। अब साइटोकाइनेसिस और Meiosis II शुरू होने के बीच में एक स्टेज आती है, है ना, जिसको आप बोलते हो Interphase टू। यहाँ पर भी मियोसिस शुरू करने से पहले Interphase आएगा, DNA का डुप्लीकेशन होगा। DNA तो अभी भी डुप्लीकेट होगा बेटा, टू सी से फोर सी में कन्वर्ट होगा। आपके जो सिंगल क्रोमेटिड्स वाले क्रोमोसोम्स थे वो डबल क्रोमेटिड्स वाले क्रोमोसोम्स में कन्वर्ट होंगे, बिल्कुल Mitosis की तरह एकदम सेम चीजें होंगी। पूरा Meiosis I होगा, बस यहाँ कुछ डिफरेंसेस है क्योंकि यहाँ पर होमोलोगस क्रोमोसोम अलग होने वाले हैं। फिर इस साइटोकाइनेसिस के बाद Meiosis II शुरू होता है। इस बीच एक स्टेज आती है जिसको आप क्या बोलते हो, Interphase टू। Meiosis I से पहले आपके पास क्या आ रहा है बेटा, Interphase वन, या फिर इसको ना हम कंफ्यूज नहीं करते हैं तो हम ऐसा करते हैं, इसको अलग से लिख लेते हैं। चलिए, तो क्या हो रहा है, स्टेप्स हम यहाँ पर लिख लेते हैं बेटा। यहाँ पर हम स्टेप्स लिख लेते हैं कि पहली चीज़ होती है Interphase one. Interphase one, interphase one के अंदर DNA डुप्लीकेट करता है, यानी जो टू सी है वो फोर सी में कन्वर्ट होता है, DNA डुप्लीकेट होता है। टू सी की अमाउंट किस में कन्वर्ट हो जाती है बेटा, फोर सी में, बिल्कुल Mitosis की तरह, कोई डिफरेंस नहीं आएगा। आपके यहाँ पर क्रोमेटिड्स भी डबल हो जाते हैं, है ना, क्रोमेटिड्स भी कितने बन जाते हैं, दो, आपके पास सिस्टर क्रोमेटिड्स यहाँ पर बन जाएगा। फिर आती है आपकी दूसरी स्टेज जिसको आप बोलते हो Meiosis I. आपका Meiosis I होने के बाद आपकी तीसरी स्टेज आती है जिसे आप बोलते हो Interphase टू। ठीक है, समझते जाओ, Interphase टू, Interphase टू को इंटरकाइनेसिस स्टेज भी बोला जाता है। इस स्टेज में Interphase वन की तरह DNA रेप्लिकेशन नहीं होता। अब DNA रेप्लिकेशन जो होना था वो पहले हो चुका, यहाँ पर बस एक थोड़ा सा रेस्टिंग स्टेज आता है जिसको आप बोलते हो Interphase टू। इस स्टेज के अंदर नो DNA डुप्लीकेशन या रेप्लिकेशन, यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होगा। और इसके बाद आएगी आपकी stage that is known as meiosis two. ये आपका Meiosis II बिल्कुल रिजेम्बलेंस करता है Mitosis से, इक्वेशनल डिवीजन है, यहाँ पर नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कम नहीं होते। अब पहली बार Meiosis I में number of chromosomes already half half हो चुके हैं, 23 23 अगर आप ह्यूमन के केस में देखें तो, और यहाँ पर ये 23 सेम ही रहेंगे, बस क्रोमेटिड हाफ हो जाएगा, बिल्कुल Mitosis जैसी स्टेज है। ठीक है, तो ये बातें आपको मियोसिस के बारे में याद रखनी है। सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स मियोसिस से रिलेटेड हमने यहाँ पर ले लिए है ना। यहाँ पर होमोलोगस क्रोमोसोम्स एक लाइन में आएंगे क्योंकि वो सेपरेट हो रहे हैं, तो इस पोजीशन में आपको रिकॉम्बिनेशन भी देखने को मिलेगा इनके नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच में। वो क्या है हम मियोसिस के स्टेप्स में देख लेंगे। ठीक है, उसके बाद DNA डुप्लीकेशन Interphase टू में नहीं हो रहा लेकिन Interphase वन में हो रहा है, और फाइनली आपको फोर हैप्लॉइड सेल्स मिल रहे हैं। एक्चुअली हो क्या रहा है, अगर आप इस चीज़ को यहाँ पर लिखना चाहते हैं तो इस तरीके से लिख सकते हैं कि एक आपका डिप्लॉइड सेल था, एक आपका डिप्लॉइड सेल था और वो कन्वर्ट हो जाता है फोर हैप्लॉइड सेल्स में। मियोसिस में क्या हो रहा है, एक आपका डिप्लॉइड सेल फोर हैप्लॉइड सेल्स में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। अब मियोसिस की एक एक करके स्टेजेस देख लेते हैं। शुरू करते हैं प्रोफेज से। प्रोफेज ही मेन स्टेज है, वहां पर मैक्सिमम जो है आपको वैरायटी देखने को मिलेगी जिनसे क्वेश्चन बनते हैं डायरेक्टली, तो वो रिकॉम्बिनेशन, सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स अब यहाँ पर आ जाएगा। फिर anaphase, telophase, metaphase, metaphase, anaphase, telophase, ये ईजी ईजी है और Meiosis II तो बिल्कुल सिमिलर ही है। चलो फिनिश कर लेते हैं इसको। तो प्रोफेज वन से शुरू करते हैं बेटा, प्रोफेज वन से हम लोग शुरू करते हैं। Prophase one obviously longest phase है, यहाँ पर भी आपको यहाँ पर पांच फेसेस प्रोफेज वन के अंदर देखने को मिल रहे हैं, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकाइटीन, डिप्लोटीन, डाइकाइनेसिस, है ना। मेन यही है जो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है थोड़ा सा, जिसमें आपको रटने वाला पोर्शन मिलेगा, फिर तो आप Mitosis से कंपेयर करके पढ़ लेंगे। तो बहुत सी चीज़ें इन स्टेजेस में हो रही हैं आपके पास, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकाइटीन, डिप्लोटीन और डाइकाइनेसिस। एक एक करके देख लेते हैं कि इनमें क्या होता है। अब Mitosis में आपने क्या देखा था कि जब प्रोफेज शुरू होता है तो क्रोमोसोम्स की कंडेंसेशन होती है, क्रोमेटिन से वो क्रोमोसोम्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, आपको उनकी कंडेंस्ड फॉर्म दिख रही है। तो लेप्टोटीन में वहीं से शुरुआत होती है कि आपके पास न्यूक्लियस के अंदर, न्यूक्लियस का एक तो साइज थोड़ा सा बढ़ जाएगा बेटा क्योंकि अब प्रोसेस शुरू होने वाला है, तो न्यूक्लियस के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर आपको जो क्रोमोसोम्स दिख रहे हैं वो क्रोमोसोम्स धीरे धीरे, मतलब क्रोमेटिन जो है वो क्रोमोसोम्स में कंडेंस होने लगेगा। तो लेप्टोटीन के अंदर पहली चीज आपके पास क्या आ जाएगी बेटा, लेप्टोटीन के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट होना स्टार्ट होगी, लेकिन वो बड़ी हो रही है साइज में, अंदर क्रोमोसोम्स की कंडेंसेशन चल रही है, तो मतलब आपको क्रोमोसोम्स दिखने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। क्रोमोसोम्स दिखने आपको स्टार्ट हो जाएंगे। अगर मैं इस तरीके से ड्रॉ करूं तो जी आपको आपके क्रोमोसोम्स यहाँ पर दिखने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से हम लोग इन क्रोमोसोम्स को ड्रॉ कर लेते हैं और ये इनका सेंट्रोमियर आ गया। फिर आपके पास आती है कौन सी स्टेज, जाइगोटीन स्टेज। जाइगोटीन स्टेज के अंदर बेटा क्या होता है, साइनैप्स बनता है, सिनेप्सिस होता है, एसोसिएशन होता है, साइनेप्सिस की फॉर्मेशन यहाँ पर आती है। मतलब, मतलब इस स्टेज के अंदर बेटा क्या होगा कि अब आपके होमोलोगस क्रोमोसोम्स पेयर में अरेंज होने लगते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं यहाँ पर ये क्रोमोसोम नंबर वन था तो ये वन डैश था, तो अपने अपने होमोलोगस क्रोमोसोम्स एक दूसरे के सामने यहाँ पर अरेंज होने लगते हैं और वहां पर मिलता है आपको association in between this homologous chromosome. जैसे अगर यहाँ पर ये एक स्ट्रक्चर है, ठीक है, ये दो आर्म अगर मैंने यहाँ पर बनाई स्ट्रक्चर की, तो जो इसका होमोलोगस पेयर है ना, ये इसका होमोलोगस पेयर है ना, ये यहाँ से आपको एक कनेक्शन शो करेगा, ठीक है। ये यहाँ पर आपको कनेक्शन शो कर रहा है, ये कनेक्शन आपको दिख रहा है इनके बीच में। तो यहाँ पर ये होमोलोगस क्रोमोसोम्स के बीच में एसोसिएशन फॉर्म होता है, उस एसोसिएशन को आप बोलते हो साइनेप्सिस, और इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। क्या बोलते हैं बेटा, साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। तो जाइगोटीन में ये एसोसिएशन भी होगा साइनेप्सिस का और साथ में साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स भी बनेगा। तो यहाँ पर क्या होता है, साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स बनता है। देखो कंडेंसेशन लगातार बढ़ती जा रही है। अब अच्छी कंडेंसेशन होगी, लेप्टोटीन से जाइगोटीन में आने में कंडेंसेशन बढ़ गई, तो अब आपको जो एक क्रोमोसोम के दो क्रोमेटिड थे वो भी आपको अलग अलग दिख रहे हैं। और आप दो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच में, कौन है ये यहाँ पे, ये हैं दो non sister chromatids, two non sister chromatids, chromatids, इसको थोड़ा सा सही कर लेते हैं, two non sister chromatids of homologous chromosomes, है ना। होमोलोगस क्रोमोसोम्स ने पेयरिंग करी, किसमें, जाइगोटीन में। ये सारे फीचर्स बेटा इंपॉर्टेंट है, एक एक फीचर से क्वेश्चन आता है कि साइनेप्सिस किसमें फॉर्म होता है, तो प्रोफेज वन के जाइगोटीन में फॉर्म होता है। कंडेंसेशन कहाँ स्टार्ट हो रही है, लेप्टोटीन में, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट होना भी स्टार्ट हो रही है, है ना। तो आपको जाइगोटीन के क्या फीचर याद रखने हैं, एक तो साइनेप्सिस के एसोसिएशन और एक साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स, जो कि आप यहाँ पे देख ही सकते हैं। दो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच में एक कनेक्शन फॉर्म हो रही है, एक एसोसिएशन फॉर्म हो रही है, जो स्ट्रक्चर बन रहा है उसे आप क्या कह रहे हैं, साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो ऐसी दो क्रोमोसोम्स की जो ये पेयरिंग है, दो होमोलोगस क्रोमोसोम्स जिनमें दोनों में दो दो क्रोमेटिड्स प्रेजेंट है, ये जो यहाँ पर एक साथ प्रेजेंट है स्ट्रक्चर में, इनको आप बोलते हो बाईवेलेंट क्रोमोसोम्स। क्या नाम देते हैं बेटा हम इन क्रोमोसोम्स को, they are known as bivalent chromosomes, ठीक है। ये जो क्रोमोसोम्स आपके सामने यहाँ पर हैं, ये क्या है, ये हैं बाईवेलेंट। बाई, ये इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको हम सही से लिख लेते हैं। ये क्या है आपके सामने, बाईवेलेंट क्रोमोसोम। बाईवेलेंट क्यों बोल रहे हैं इन दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम्स को? बाईवेलेंट क्रोमोसोम्स क्या है, ये दो होमोलोगस क्रोमोसोम्स की जो आपको साथ में पेयरिंग दिख रही है और हर क्रोमोसोम में दो क्रोमेटिड प्रेजेंट है, है ना। तो क्रोमोसोम कैसा हो गया, बाईवेलेंट। तो इसको आप क्या बोलते हो, ये each pair of homologous chromosomes को हम क्या बोलते हैं, बाईवेलेंट। ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है, इसीलिए ये बाईवेलेंट क्रोमोसोम्स हो जाता है इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो this pair of homologous chromosomes, तो इसको अगर मैं आपको इमेजिन करवाना चाहूँ तो ये आपका सेल है। अगर ये सेल प्रोफेज वन के अंदर है और जाइगोटिन स्टेज आ चुकी है तो क्या होगा, तो क्या होगा, सारे के सारे आपको होमोलोगस क्रोमोसोम्स पेयरिंग में दिखेंगे। जैसे अगर मैं मान लूँ ये दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं, ये पेयरिंग में दिखेंगे, है ना, ये दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं, ये पेयरिंग में दिखेंगे। तो होमोलोगस क्रोमोसोम्स थोड़ा थोड़ा डिफरेंस होता है, एग्जैक्टली सेम नहीं होते होमोलोगस क्रोमोसोम, पर हाँ होमोलोगस क्रोमोसोम्स एक दूसरे के साथ आपको पेयरिंग में दिखेंगे। वो पेयर फॉर्म होता है, साइनेप्सिस फॉर्म होता है। One pair of this homologous chromosomes को आप क्या बोल रहे हो, बाइवेलेंट, और यहाँ पर हर क्रोमोसोम के पास टू क्रोमेटिड आपको क्लियरली दिख रहे हैं। तो जाइगोटिन देख लेते हैं बेटा। जाइगोटिन में यही बात हुई है कि एक तो क्या होगा, बाइवेलेंट की फॉर्मेशन, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए ये पिंक एक क्रोमोसोम, येलो एक क्रोमोसोम, ये एक दूसरे के होमोलोगस है, तो ये होमोलोगस क्रोमोसोम्स एक दूसरे से एसोसिएशन बनाते हैं। आपको क्या मिलेगा, साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स मिलेगा और साइनेप्सिस इनके बीच में बनता है।
अब ये कनेक्शन फ्री में तो बनी नहीं, बनी है तो किसी रीजन से बनी है। जहां पर ये क्रोमोसोम्स की कनेक्शन होती है बेटा, वहां पर क्रॉसिंग ओवर या फिर रिकॉम्बिनेशन होता है। हम कहते हैं ना कि हर बार जो प्रोजेनी बनती है वो पेरेंट जैसे सेम नहीं होती, डिफरेंसेस आते हैं, वेरिएशन आते हैं, वो वेरिएशन हर बार रिप्रोडक्शन के टाइम हो रहे हैं, तो वो वेरिएशन यही आते हैं बेटा, वरना तो gene as it is same आपके गैमेट में चले जाते, लेकिन इस प्रोसेस से आपके गैमेट बनेंगे और इस बीच एक प्रोसेस आ गया कि आपके पेरेंट्स में जैसे क्रोमोसोम्स थे वैसे आगे ना जाएं, तो यहाँ पर दो नॉन सिस्टर क्रोमेटिड अपना पार्ट इसको और ये अपना पार्ट इसको दे देती है, तो कुछ वेरिएशन आ जाता है, रिकॉम्बिनेशन हो जाता है, इसका पार्ट इधर इसका पार्ट इधर, तो फिर रिजल्ट जो प्रोडक्ट बनेगा उसके अंदर क्या होगा, कुछ वेरिएशन होगा। इस प्रोसेस को आप क्या बोलते हो बेटा, क्रॉसिंग ओवर या रिकॉम्बिनेशन, ठीक है। तो अब ये बात फिर से अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि पेकाइटिन जो स्टेज होती है, पेकाइटिन की स्टेज में होता है रिकॉम्बिनेशन या crossing over. Again very important कि ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर में आया हुआ है कि रिकॉम्बिनेशन या क्रॉसिंग ओवर प्रोफेस की कौन सी फेज के अंदर होता है, तो आप बताएंगे पेकाइटिन की एंड में रिकॉम्बिनेशन हो चुका होता है। देखो बेटा, जैसे अगर ये आपके पास एक होमोलोगस क्रोमोसोम था, इसको हम थोड़ा सा ऊपर बनाते हैं ताकि आपको समझ में आए, है ना, है ना, इसको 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 हम यहाँ से हटा लेते हैं, ठीक है। चलो इसको देखो, यहाँ पर एक ये आपका होमोलोगस क्रोमोसोम का एक पेयर बनाया हमने, है ना, एक आपके पास रेड है और एक ग्रीन है, दोनों को होमोलोगस हमने मानना है। तो अब मैंने क्या किया, यहाँ पर एक मेरे पास क्रोमोसोम था और ये दूसरा क्रोमोसोम था, है ना, इन्होंने आपस में एक कनेक्शन बिल्ड कर रखा था। यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर क्या हुआ, रिकॉम्बिनेशन हो गया। रिकॉम्बिनेशन होने से क्या होता है, देखो रिकॉम्बिनेशन होने से बेटा ये होता है, ये वाला ये वाला आपके पास जो क्रोमेटिड है ये तो एज इट इज रहा, इस आर्म में ये सेम रहा, बट यहाँ पर ये पार्ट किसका आ गया, इसके होमोलोगस क्रोमोसोम का। सिमिलरली इस वाले होमोलोगस क्रोमोसोम में यहाँ पर किसका पार्ट आ गया, अपनी नॉन सिस्टर क्रोमेटिड का, है ना, और बाकी पार्ट क्या रहा, सेम। तो इतने से पार्ट में डिफरेंस आ गया, नहीं आ गया, एक्सचेंज हो गया ना, यहाँ पर ये पार्ट वहां चल गया, तो इसी को आप चला गया, इसी को हम क्या कहते हैं, रिकॉम्बिनेशन या फिर क्रॉसिंग ओवर, रिकॉम्बिनेशन या फिर क्रॉसिंग ओवर, है ना। इस स्टेज में बेटा ये जो बाइवेलेंट क्रोमोसोम्स की पेयरिंग है, यहाँ पर आपको चार क्रोमेटिड अलग अलग दिख रहे हैं, कंडेंसेशन अच्छी खासी हो चुकी है, चारों क्रोमेटिड अच्छे खासे अलग अलग दिख रहे हैं। इसी स्टेज को आप क्या बोलते हो, टेट्राड स्टेज। इसी स्टेज को हम क्या बोलते हैं, टेट्राड स्टेज। तो ये टेट्राड स्टेज भी आपको कब दिखती है, पेकाइटिन के अंदर दिखती है। जब जाइगोटीन में सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स बन रहा था तो बाइवेलेंट क्रोमोसोम्स थे, होमोलोगस क्रोमोसोम्स की पेयरिंग थी। रिकॉम्बिनेशन कब हुआ, पेकाइटिन में। इस रिकॉम्बिनेशन के लिए बेटा किस एंजाइम की जरूरत होती है, रिकॉम्बिनेज एंजाइम की। किस एंजाइम की जरूरत होती है, रिकॉम्बिनेज एंजाइम की। रिकॉम्बिनेज एंजाइम की क्या प्रोसेस हो रहा है यहाँ पे? रिकॉम्बिनेशन। क्या हो रहा है यहाँ पे? रिकॉम्बिनेशन। और रिकॉम्बिनेशन हमने क्या पढ़ा, कहाँ होगा? पेकाइटिन स्टेज में, है ना। ठीक है, ये सारी बातें आपको याद रखनी है, इसलिए हम इनको बारी बारी बोलते हैं ताकि आपके दिमाग में फिट हो जाए। ठीक है, तो आपने पेकाइटिन के बारे में भी देख लिया। रिकॉम्बिनेज एंजाइम है जिससे रिकॉम्बिनेशन हो रहा है। यहाँ पर आपको कौन सी स्टेज दिख रही है? आपको टेट्राड स्टेज दिख रही है। अच्छा, क्वेश्चन कैसा आता है कि जो क्रॉसिंग ओवर होता है वो सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच में होता है या नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच में होता है? तो देखिए यहाँ पे ये दोनों एक दूसरे की एक सेंट्रोमियर से अटैच्ड दो सिस्टर क्रोमेटिड है। ये दोनों ग्रीन वाली क्या है? एक दूसरे की सिस्टर क्रोमेटिड है, पर रिकॉम्बिनेशन तो ग्रीन और रेड के बीच में हुआ, तो ये क्या है? नॉन सिस्टर क्रोमेटिड है। तो बेटा इसको गांठ मार लो इस बात को कि रिकॉम्बिनेशन नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच में होता है। ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है और इससे अगेन क्वेश्चन भी एक्सपेक्टेड है। तो देखो कितना कंसेप्चुअल बेस्ड आया, अगर आपको मतलब समझ में आया है, आपने इस प्रोसेस को इमेजिन किया है तो आप आंसर कर लोगे। रिकॉम्बिनेशन किसके बीच में होता है बताइए मुझे? नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स के बीच में होता है। तो इससे रिलेटेड जो पोर्शन था वो हमने पेकाइटिन का भी देख लिया, यहाँ पर भी देख लेते हैं। चलिए पेकाइटिन में एक ही बात लिखी है कि यहाँ पर होता है क्रॉसिंग ओवर, जहां पर ये कनेक्शन बनता है। यहाँ पर देखिए ये पिंक के पास थोड़ा सा पार्ट येलो आ गया और येलो के पार्ट थोड़ा सा येलो के पास थोड़ा सा पार्ट पिंक आ गया। इसी को आप क्या बोलते हो? क्रॉसिंग ओवर। देखो यहाँ तक पिंक है, थोड़ा सा पार्ट येलो आ गया, यहाँ तक येलो है, थोड़ा सा पार्ट पिंक आ गया, देख पा रहे हैं? तो वो क्रॉसिंग ओवर वहां पर हो चुका है। चलो पेकाइटिन में क्रॉसिंग ओवर होना था, हो गया, कर लिया, सारा काम कर लिया। अब ये जो आए थे आसपास रिकॉम्बिनेशन करने के लिए, होमोलोगस क्रोमोसोम्स एक दूसरे के पास आए थे, बाइवेलेंट बना था, कॉम्प्लेक्स बना था, अब इनको वापस डिसॉल्व करना पड़ेगा, दूर करना पड़ेगा, कंडेंसेशन तो चल ही रहा है साथ साथ। तो अब इनको दूर करने का काम आता है डिप्लोटीन स्टेज में। कब आता है आपके पास? डिप्लोटीन स्टेज में। तो डिप्लोटीन स्टेज की अगर आप बात करेंगे तो डिप्लोटीन स्टेज के अंदर डिप्लोटीन स्टेज के अंदर बाकी सारे पार्ट एक दूसरे से दूर हो जाते हैं, ये क्रोमोसोम एक दूसरे से दूर हो जाते हैं, लेकिन जहां रिकॉम्बिनेशन हुआ था वो पार्ट अटैच रह जाता है, ये पार्ट अटैच रह जाता है, बाकी ये दोनों क्रोमोसोम पास आए थे ना। ये देखिए ये आपके रेड वाला मतलब आपका एक होमोलोगस क्रोमोसोम और आपका दूसरा होमोलोगस क्रोमोसोम एक दूसरे के पास आए थे, वो बाकी दूर हो जाएंगे, लेकिन जहां पर ये अटैच्ड थे वो पोर्शन अटैच्ड ही रह जाता है। तो उसकी वजह से एक एक्स शेप स्ट्रक्चर बनता है जिसको आप कहते हैं कायज़माटा। तो ये इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, आपको याद रखना है कायज़माटा। कायज़माटा जो एक्स शेप स्ट्रक्चर है, क्या है बेटा? एक्स शेप स्ट्रक्चर है। ये किसका फीचर है? डिप्लोटीन का। ये आपको याद रखना है, किसका फीचर है? डिप्लोटीन का। देख लो यहाँ पे, यहाँ पर आपको क्या मिलेगा? कायज़माटा मिलेगा। कायज़माटा क्या है, जरा इसको हम जूम कर लेते हैं देखने के लिए। देखिए यहाँ पर आपको ये एक्स शेप स्ट्रक्चर मिल रहा है, एक्स शेप स्ट्रक्चर मिल रहा है। बाकी पोर्शन दूर हो गया पर जहां रिकॉम्बिनेशन हुआ वो साथ है, तो उसको आप क्या बोलते हो, कायज्माटा। क्या बोलते हो, कायज्माटा। बाकी सारे के सारे सिनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स का डिसोल्यूशन हो गया। ये चीज आ गई डिप्लोटीन में। फाइनल स्टेज क्या आती है, डाइकाइनेसिस आती है। अब डाइकाइनेसिस में आपके न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को फाइनली अलग हो जाना है, है ना, क्योंकि एंड ऑफ प्रोफेस आ गया, तो आपके ऑर्गेनल्स जैसे कि आपके माइटोकॉन्ड्रिया, ईआर, गोल्गी बॉडीज वो सब चले जाएंगे, न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यहाँ पर अलग हो जाएगा, और आपको पता है कि सेंट्रियोल पोल्स पर जाने लगते हैं, स्पिंडल फाइबर की फॉर्मेशन शुरू करते हैं। प्रोफेज में पढ़ा था हमने Mitosis में, तो वो सारी की सारी चीजें आपको किस में मिल जाएंगी बेटा, डाइकाइनेसिस में। तो डाइकाइनेसिस में कौन कौन सी चीजें आ जाएंगी, बाकी की आपकी सारी चीजें डाइकाइनेसिस में आ जाएंगी। यहाँ पर आपने देख ही लिया है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का डिसोल्यूशन हो जाएगा, उसके सिवा न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो जाएगा, है ना। अच्छे से पूरा का पूरा क्रोमोसोम तो आपका कंडेंस हो ही चुका है। उसके बाद उसके बाद उसके बाद फुली कंडेंस स्टेज आ चुकी है, राइट। हमने ये तो चीज़ डिस्कस कर ही ली कि फुली कंडेंस स्टेज है, ठीक है। न्यूक्लियर न्यूक्लियोलस और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आपकी डिसइंटीग्रेट हो जा हो चुकी है। फिर स्पिंडल फाइबर की फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगी, स्पिंडल फाइबर की फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अब प्रोसेस स्टार्ट हो गया, आपके होमोलोगस क्रोमोसोम्स में जो रिकॉम्बिनेशन होनी थी वो हो गई। अब हमें यहीं पर रिडक्शन करनी है, तो हम सिस्टर क्रोमेटिड्स को अलग नहीं करेंगे। इस बार जब एनाफेज में जो अलग अलग होंगे वो होमोलोगस क्रोमोसोम होंगे। 23 एक तरफ चले जाएंगे, 23 एक तरफ चले जाएंगे, अगर आप ह्यूमन के कंसेप्ट में समझना चाहें तो। तो यहीं पर क्या होगा, आपका रिडक्शन हो जाएगा, क्रोमोसोम हाफ हाफ हो जाएंगे, ठीक है। चलो देख लेते हैं। तो देखो यहाँ पर मेटाफेज वन को देखो। अब आप जैसा आपने Mitosis में देखा था वही चीजें हैं, है ना। अच्छे से आपके क्रोमोसोम्स कंडेंस हो चुके हैं, क्रोमोसोम्स कंप्लीटली कंडेंस हो चुके हैं, है ना। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन वगैरह सब डिसइंटीग्रेट कर चुकी है, कंडेंसेशन अच्छे से है, इसीलिए आप इस स्टेज में क्रोमोसोम्स को बहुत क्लियरली देख सकते हो। क्रोमोसोम्स की अरेंजमेंट अगेन आपको इक्वेटोरियल प्लेट पे मिलेगी, इक्वेटोरियल प्लेट पे मिलेगी। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इक्वेटोरियल प्लेट पे अरेंजमेंट है। स्पिंडल फाइबर्स आपके काइनेटोकोर से जुड़ चुके हैं, क्योंकि अगले ही स्टेज में एनाफेज में उन्हें उनको अलग अलग पोल्स की तरफ खींचना है। तो spindle fibres get attached to kinetochores, get attached to kinetochores, है ना। अलग अलग क्रोमोसोम्स के काइनेटोकोर से ये जुड़ जाएंगे। अब डिफरेंस क्या आएगा यहाँ पर देख लो बेटा, मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये आपके पास एक सेल है, ये आपके पास एक सेल है, इसको न्यूक्लियस समझो, इसको न्यूक्लियस समझो, ठीक है। ये क्या है बेटा, ये न्यूक्लियस है। ये न्यूक्लियस किसका है, ये न्यूक्लियस है मेटाफेज का, मेटाफेज का Mitosis से, ठीक है। और ये न्यूक्लियस है मेटाफेज का, मेटाफेज का लेकिन Meiosis I से, ठीक है, Meiosis I से। अब इसको समझो, यहाँ पर आपके जो क्रोमोसोम्स हैं सारे के सारे क्रोमोसोम्स मेटाफेज वन में किस तरीके से अरेंज होते हैं, ऐसे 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 सारे क्रोमोसोम्स इस तरीके से अरेंज है, है ना। देखो ऐसे यहाँ पर अरेंज्ड है। जब इन्हें अलग-अलग होना होगा तो ये सिस्टर क्रोमेटिड बीच में से सेंट्रोमियर से कट होंगे, एक पार्ट यहाँ चला जाएगा, एक पार्ट यहाँ चला जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप बात करते हैं Meiosis I की, तो अगर ये रेड और ब्लू, जैसे यहाँ पर अगर एक दूसरे के होमोलोगस क्रोमोसोम है, या हम रेड और ग्रीन ले लेते हैं क्योंकि हम उन्हीं से समझ रहे थे, तो हम रेड और ग्रीन ले लेते हैं, ये एक दूसरे के होमोलोगस क्रोमोसोम्स हैं, ठीक है। तो इस बार क्या होगा, रेड यहाँ पर अरेंज होगा तो ग्रीन उसके सामने अरेंज होगा, ठीक है। ग्रीन क्या होगा, ग्रीन उसके सामने अरेंज होगा। अगर रेड यहाँ पर अरेंज होगा तो ग्रीन उसके सामने अरेंज होगा। अगर रेड यहाँ पर अरेंज होगा तो ग्रीन उसके सामने अरेंज होगा। इस तरीके से पेयर की फॉर्म में मेटाफेज प्लेट बनेगी इस बार, और आपका सेंट्रोमियर अलग नहीं होगा। इस बार एक पार्ट होमोलोगस क्रोमोसोम्स का एक सेट ऊपर जाएगा और दूसरा सेट यहाँ जाएगा, यहाँ से डिवीजन होगा। सेंट्रोमियर का डिवीजन अभी नहीं होगा, तभी तो यहाँ पर आपके क्रोमोसोम्स हाफ और हाफ में बट जाते हैं। समझ में आया? फिर आपकी एनाफेज आती है। एनाफेज में ये स्पिंडल फाइबर इनको पुल कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपके जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स है, देखो ब्लू का क्रोमोसोम होमोलोगस था रेड, रेड का था ब्लू। थोड़ा सा रिकॉम्बिनेशन वाला पार्ट भी इन्होंने यहाँ पर शो किया है ना, रेड में थोड़ा ब्लू, ब्लू में थोड़ा रेड, तो वो रिकॉम्बिनेशन शो किया। तो ये दोनों एक दूसरे से दूर हो गए। अब 23 इधर है, 23 इधर है, वो 23 डबल क्रोमेटिड वाले हैं, ये 23 भी डबल क्रोमेटिड वाले हैं। अब इन 23 का सिंगल सिंगल क्रोमेटिड हो जाएगा, इन 23 का भी सिंगल सिंगल क्रोमेटिड हो जाएगा। फाइनली चार सेल्स मिल जाएंगे और चारों में नंबर क्या हो जाएगा, एन। नंबर क्या हो जाएगा, एन। क्लियर हुआ? एनाफेज के बारे में तो आप लोगों ने बेटा देख ही लिया है कि एनाफेज के अंदर जो फाइनल पुलिंग है वो हो जाएगी किसकी, होमोलोगस क्रोमोसोम की। यहाँ आपको बस यही याद रखना है एनाफेज में कि homologous chromosomes get separate, homologous chromosomes get separate, ठीक है जी, ये बात आपको यहाँ पर याद रखनी है। फिर फाइनली क्या आ जाएगा, अब टीलोफेज, जिसके बाद क्या होनी है, साइटोकाइनेसिस। तो एन ऑफ टीलोफेज को भी हम देख लेते हैं बेटा। टीलोफेज के अंदर क्या हो रहा है, अभी आपका टीलोफेज एंड फेज आ गया। तो टीलोफेज के अंदर अब हमको पता है वापस न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियर मटेरियल रीअपेयर होने लगेगा, आपके ऑर्गेनल्स वापस आने लगेंगे, है ना। क्या क्या हो रहा है यहाँ पे, न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस, है ना, न्यूक्लियोलस, ये दोनों क्या होते हैं, रीअपियर होते हैं, ठीक है, ये आ गए। उसके बाद ऑर्गेनल्स दोबारा आएंगे, ऑर्गेनल्स रीअपियर करेंगे, तभी तो बोलते हैं कि जस्ट अपोजिट टू प्रोफेज होता है, है ना। वापस आपका क्रोमेटिन बनेगा तो वो सब चीज़ें होंगी। उसके बाद यहाँ पर आपको डायड स्टेज देखने को मिल रही है, आपके पास टू हैप्लॉइड सेल्स हो चुके हैं। अब आपके पास टू हैप्लॉइड सेल्स हो चुके हैं, क्योंकि अब क्या हो रहा है बेटा, साइटोकाइनेसिस। देखो साइटोकाइनेसिस हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, बट इधर भी आप देखोगे कि दोनों single single set of homologous chromosomes दोनों तरफ में जा चुके हैं, तो दो नए न्यूक्लियर मेम्ब्रेन उनके बाहर आ चुकी है। तो एक तरीके से दो आपके पास हैप्लॉइड सेल रेडी हैं, दोनों एन एन प्लॉइडी के हैं।
दोनों में एक क्रोमोसोम दो क्रोमेटिड का बना हुआ है, जिसको आप क्या बोलते हो, डायड कंडीशन। क्या बोलते हो बेटा, डायड कंडीशन, है ना। तो टीलोफेज वन में आपको कौन सी कंडीशन मिलती है, डायड, डायड कंडीशन मिलती है कि जो क्रोमोसोम है वो टू क्रोमेटिड्स वाला है, टू क्रोमेटिड्स ऑफ क्रोमोसोम्स, तो आप क्या बोल रहे हो, डायड, है ना। चारों क्रोमेटिड अलग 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 दिख रहे थे तो tetrad, four chromatids were separate तो टेट्राड, टू क्रोमेटिड्स दिख रहे हैं तो डायड, और ये पेयर ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम्स को क्या बोला था, बाइवेलेंट, ठीक है। तो डायड क्या हो गए, two chromatids of one chromosome. तो यहाँ पर आपको ये कंडीशन मिल रही है, आपको हैप्लॉइड सेल्स यहाँ पर रेडी मिल जाएंगे। फिर क्या हो जाता है, साइटोकाइनेसिस हो जाता है, दो सेल्स रेडी, अब वो अलग अलग सेल वापस Meiosis II में जाते हैं। Meiosis II में एंट्री करने से पहले एक छोटा सा Interphase आता है जिसकी हम बात कर चुके हैं, जिसके बाद Meiosis II होगा। इस फेज में, इस फेज को आप इंटरकाइनेसिस भी बोलते हो। इस फेज में DNA रेप्लिकेशन नहीं होता, it is without DNA replication, बस ग्रोथ होती है, कोई DNA रेप्लिकेशन नहीं होना, क्योंकि ऑलरेडी मटेरियल आपके पास टू सी का फोर सी था, ठीक है, टू सी का फोर सी था आपके पास, और आपने जो है उनको हाफ हाफ अभी यहाँ पर कर लिया है, ठीक है। तो अब आप क्या देखोगे, Meiosis II की स्टेजेस देखोगे जो बिल्कुल Mitosis की तरह है। तो ये बहुत क्विकली हो जाने वाला है, चलो देख लेते हैं। चलो, लेकिन हाँ आप लोगों को समझ आया ना बेटा कि यहाँ पर हम क्यों कह रहे हैं DNA रेप्लिकेशन नहीं करना, क्योंकि यहाँ पर अगर DNA रेप्लिकेशन तो हम तब करते हैं जब हमें फाइनली उतना ही अमाउंट ऑफ DNA, उतना ही अमाउंट ऑफ क्रोमोसोम चाहिए कि अगर हमने टू सी से शुरू किया था तो हमें बनने वाले प्रोजेनी सेल्स में टू सी टू सी ही चाहिए, तब तो हम DNA रेप्लिकेट भी करते हैं। पर हमारा तो मकसद ही है कि हमें रिडक्शनल डिवीजन चाहिए, हमें जो है नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हाफ चाहिए, हमें अमाउंट ऑफ DNA यहाँ पर हाफ चाहिए, तो अब हमें वापस उसको हाफ करना है, इसीलिए दोबारा से रेप्लिकेशन हम नहीं कर रहे। टू सी से सी में जाना है हमें, है ना, इसीलिए हम रेप्लिकेशन नहीं कर रहे। Meiosis II के बाद क्या होगा बेटा, अमाउंट ऑफ DNA टू सी से सी हो जाएगा। अभी आपके पास जो है यहाँ पर टू सी है, लेकिन वो किस में कन्वर्ट हो जाने वाला है, सी में कन्वर्ट हो जाने वाला है, ठीक है। टू सी से टू सी हो जाएगा। टू एन से एन तो ये हो ही चुका है, है ना, इसको यहाँ नहीं लिखते, इसको यहाँ लिख देते हैं कि कि टू एन से एन तो ये हो ही चुका है। हमने जो Meiosis I किया इतनी देर, उसमें हमने क्या किया, हैप्लॉइड सेल्स ही तो बनाए, क्रोमोसोम्स को अलग अलग कर दिया, सेट्स को, टू एन को एन हम कर चुके हैं, अब हमें टू सी को सी में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो हम इन प्रोसेसेस को भी देख लेते हैं। तो हम शुरू किससे करेंगे बेटा, हम शुरू करेंगे प्रोफेज टू से। प्रोफेज, अब ये सारी चीज़ें किसके जैसी हैं, Mitosis के जैसी हैं। तो हम शुरू कर रहे हैं किससे, हम शुरू कर रहे हैं प्रोफेज टू से। बिल्कुल प्रोफेज वन की तरह कंडेंस आपको, कंडेंसेशन आपको क्या मिलेगा, कंडेंस्ड फॉर्म में क्रोमोसोम्स, ठीक है, ठीक है, वही स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं, ठीक है। फिर से आपको क्या मिलेगा कि न्यूक्लियस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ये डिसइंटीग्रेट हो रही है, न्यूक्लियस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट हो रही है, है ना, ये वाली चीज़ें आ जाएंगी, डिसइंटीग्रेट हो रही है, ठीक है, ठीक है, वही सेम चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। ऑर्गेनल्स भी जो है डिसोसिएट हो रहे हैं, डिसइंटीग्रेट हो रहे हैं। फिर आपका मेटाफेज टू आएगा। मेटाफेज टू में इक्वेटोरियल प्लेट पे, इक्वेटोरियल प्लेट पे जो आपके एन अमाउंट ऑफ क्रोमोसोम्स रह गए हैं वो इस प्लेट पर अरेंज हो जाएंगे। इनसे स्पिंडल फाइबर अटैच होगा, है ना, इनके काइनेटोकोर से स्पिंडल फाइबर अटैच होगा, ठीक है। फिर ये स्पिंडल फाइबर जो अटैच हुआ है ये अटैच टू काइनेटोकोर्स, है ना। अब ये बात भी पूछी जाती है, काइनेटोकोर्स आपको पता होना चाहिए, सेंट्रोमियर नहीं टिक करना, हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, है ना। स्पिंडल फाइबर किससे अटैच हुआ, काइनेटोकोर से। तो फिर अब नेक्स्ट आपके एनाफेज में क्या होगा, ये जो स्पिंडल फाइबर्स हैं ये शॉर्टन होकर इसको खींचेंगे, है ना। क्या होगा, क्या होगा, स्पिंडल फाइबर शॉर्टन होते हैं ताकि ये सेंट्रोमियर से लॉन्गिट्यूडनली डिवाइड कर कर दोनों क्रोमेटिड्स को अलग अलग कर सकें, ताकि जो आपका टू सी है वो सी में कन्वर्ट हो जाए, अमाउंट ऑफ DNA भी आपका क्या हो जाए, हाफ। तो पहला आप हेप्लॉइड तो बना बना ही चुके हैं, अमाउंट ऑफ DNA भी क्या करना है, हाफ। स्पिंडल हाई स्पिंडल फाइबर्स बेटा शॉर्टन होते हैं, स्पिंडल फाइबर्स शॉर्टन होते हैं, जिसकी वजह से जिसकी वजह से आपके क्रोमेटिड सेपरेट होते हैं, क्रोमेटिड्स सेपरेट होते हैं and move towards opposite pole, and move towards opposite pole। ठीक है जी, ठीक है जी, ये होता है, ये तो हमें पता ही है, ये होता है। किस में हो रहा है, आपके एनाफेज में हो रहा है। देखो ये दोनों इधर इधर चले गए, ठीक है। अब आपके पास एन कंडीशन तो थी ही, आपने अमाउंट ऑफ DNA भी क्या कर दिया, हाफ। टीलोफेज टू में वापस से नई nuclear membrane, new nuclear membrane बन जाएगी, न्यू न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का बनना, वापस ऑर्गेनल्स का बनना, जस्ट अपोजिट ऑफ प्रोफेस यहाँ पर आपके पास हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर देखिए ये एक सेल से दो सेल बन गए, ये दूसरे सेल से दो, दो सेल बन गए। टोटल आपके पास क्या हुआ, फोर हैप्लॉइड सेल्स रेडी हो गए। ये जो फोर हैप्लॉइड सेल्स आपके पास रेडी हुए हैं, इनके अंदर टू एन किस में कन्वर्ट हो चुका है, एन में, इसीलिए आप इन्हें हैप्लॉइड सेल्स बोल रहे हो। और ये कंप्लीटली हैप्लॉइड है, इनके अंदर अमाउंट ऑफ DNA भी हाफ हो चुका है। तो यहाँ पर आपके जो ये गैमेट्स रेडी होते हैं ये बन गए। यहाँ पर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बनने के बाद फिर से अब सेल मेम्ब्रेन बनेगा, साइटोकाइनेसिस होगा। तो नेक्स्ट स्टेज इनके अंदर बेटा साइटोकाइनेसिस ही होता है। आप लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए कि इसके बाद फिर इनके अंदर भी साइटोकाइनेसिस होगा और वापस से जैसे आपने मेटाफेज Mitosis में पढ़ा था वैसे ही आपको फोर सेल्स यहाँ पर मिल जाएंगे। ये फोर सेल्स या गैमेट्स आपको मिलेंगे। इनकी हैप्लॉइडी कैसी होगी, सॉरी ये हैप्लॉइड होंगे, यानी कि इनकी प्लॉइडी कैसी होगी, एन। इनके अंदर अगर आप अमाउंट ऑफ DNA की बात करेंगे, अमाउंट ऑफ DNA की बात करेंगे अमाउंट ऑफ DNA की बात करेंगे तो वो आपको मिलेगा सी। सी कब? इफ इनिशियल अमाउंट आप क्या मान रहे हो, टू सी, है ना। हमने हमारी मर्जी से उसको टू सी माना था, राइट। हमने देखा था कि दो सेट है सिंगल सिंगल क्रोमेटिड के, तो एक सेट में सी दूसरे सेट में सी, टू सी हम मान रहे थे। हैप्लोइड में हाफ हो जाता है if initial is two C, तो आप क्या बोलोगे, अमाउंट ऑफ DNA कितना रह गया, सी, और ये हैप्लोइड कंडीशन भी है। तो हमें हमारे हैप्लोइड सेल्स मिल गए, रिडक्शन डिवीजन का जो है कंप्लीट यहाँ पर हो जाता है। उसी को इन्होंने अक्यूमुलेट कर कर एक साथ यहाँ पर लिखा हुआ है। देखिए देखिए पहले Interphase हुआ, Interphase के बाद Meiosis I और Meiosis II के बारे में इन्होंने बताया। जिनको अभी भी नहीं समझ आया उसको एक पेज में लाया गया है ताकि आप फिर से क्लियर कर पाएँ, ठीक है। देखिए इसको शुरू किससे हुआ, Interphase से। Interphase में आपके जो होमोलोगस क्रोमोसोम्स थे, डिप्लोइड पेरेंट सेल के होमोलोगस क्रोमोसोम्स थे, ये डुप्लीकेट बन करे तभी तो एक क्रोमेटिड किस में कन्वर्ट हो गया, दो क्रोमेटिड्स में, दो सिस्टर क्रोमेटिड में। आपके पास होमोलोगस क्रोमोसोम्स अब दो दो क्रोमेटिड वाले हो गए। इसी स्टेप में बेटा क्रोमोसोम डुप्लीकेशन के टाइम में आपके पास जो है टू सी फोर सी में कन्वर्ट होता है, है ना। नॉर्मली आपके पास जो सेल था, जो आपका जर्म सेल था, वो two C amount of DNA हम मान के चल रहे हैं, मान के चल रहे हैं कि two C amount of DNA था। आपने क्रोमोसोम डबल किया तो वो अमाउंट भी यहाँ पर फोर सी हो जाता है और डिप्लॉइड तो वो था ही। Meiosis I जब होता है तो दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम्स एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं, वही बात यहाँ पर लिखी है। तो हैप्लोइड सेल्स मिल जाते हैं, लेकिन क्रोमोसोम्स अभी भी कैसे हैं, ड्यूप्लीकेटेड। उनको आपको सिंगल करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर आप, यहाँ पर आप टू एन थे, टू एन थे, है ना, यहाँ पर आप टू एन थे, अभी भी टू एन है, बस क्रोमेटिड टू है। Meiosis I में आप एन कंडीशन में पहुंच गए, लेकिन, लेकिन अभी भी आप क्या हैं, अभी भी आप क्या हैं, टू सी हुए हैं, सी नहीं हुए हैं। आपका हैप्लोइड वाला यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है, आप डिप्लॉइड को हैप्लोइड कर चुके हैं, लेकिन अभी भी टू क्रोमेटिड्स प्रेजेंट है, उसको आपको सिंगल क्रोमेटिड में लेके जाना है। तो फिर Meiosis II होता है, वहां पर एन तो है ही, टू सी किस में कन्वर्ट हो जाता है, सी में, है ना। तो फाइनली वो भी देखो एक एक अलग अलग हो गए, इसमें से सी सी अलग अलग हो गया, तो वो प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाती है। Meiosis II तक आपने सारी चीज़ें, सारी चीज़ें बेटा बहुत अच्छे से यहाँ पर कंप्लीट कर ली, ठीक है। तो मियोसिस भी हमारा हो जाता है डन। उसके बाद अगर हम मियोसिस भी कर रहे हैं तो उसकी भी कुछ सिग्निफिकेंस है, तो वो भी हम देख लेते हैं। सिग्निफिकेंस ऑफ मियोसिस में क्या आ रहा है, सबसे पहली बात स्पीशीज के अंदर it conserves the chromosome number, है ना। देखो बेटा हाफ होगा क्रोमोसोम तभी तो वो फर्टिलाइजेशन होकर वापस कंज्यूम, वापस कंजर्व होगा, है ना। तो वो कंजर्व करने के लिए क्रोमोसोम नंबर को हमें पहले हैप्लॉइड स्टेज लानी पड़ती है, जिसके लिए मियोसिस इंपॉर्टेंट होता है। मियोसिस के टाइम रिकॉम्बिनेशन हो रहा है, वो बहुत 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 इंपॉर्टेंट फैक्टर है किन चीज़ों के लिए, एवोल्यूशन के लिए। ए I P M T में पूछा गया, क्योंकि जब जनरेशन बाय जनरेशन ये होगा उतनी बार गैमेट्स बनेंगे, उतनी बार रिकॉम्बिनेशन होगा, तो आफ्टर सम टाइम एक न्यू वेराइटी बनकर आती है, है ना। जेनेटिक वेरिएशंस आ रही हैं, लगातार जेनेटिक वेरिएशन से स्पीसिएशन हो जाता है जो आप एवोल्यूशन में पढ़ते हो, ठीक है। इसकी वजह से क्या हो रहा है, chromosome number are reduced by half, reduction of the chromosome number by half यहाँ पर हो रहा है। अगर आप करना, जब हम करना चाह रहे हैं तो मियोसिस की वजह से हमें क्रोमोसोम नंबर इन हाफ मिल रहे हैं। Meiosis alternate with mitosis from generation to generation is the evolutionary advantage of meiosis. ये भी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में ये बात आई हुई है। Meiosis alternate विद Mitosis, मतलब पहले मियोसिस बनी, गैमेट्स बने, ठीक है, फिर वो आगे Mitosis करते हैं, अपना नंबर बढ़ाते हैं, तो वो भी एवोल्यूशनरी एडवांटेज है किसकी, मियोसिस की, ठीक है। तो ये सारे इसके सिग्निफिकेंस हो गए आपके पास मियोसिस के। लास्ट में बेटा, लास्ट में हमने जो इतना कुछ पढ़ लिया Mitosis मियोसिस के बारे में, तो लास्ट में हमें हम देखते हैं कि हमने कितना पढ़ा है, तो ये हमारा टेस्ट है एक तरीके से, और टेबुलर वे में सारी चीज़ें एक साथ भी आ जाएंगी, ठीक है। यहाँ पर हम चैप्टर को फिनिश करेंगे, पर पहले हम क्या देख लेते हैं कि हमने अभी तक क्या-क्या पढ़ा है, हमें कुछ समझ में भी आया है या नहीं समझ में आया है, तो वो चीज़ें हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो cell division की बात करते हैं। Cell division मुझे बताइए, सेल का डिवाइड होना, आप साइटोकाइनेसिस में देख रहे थे साइटोप्लाज्म या सेल का डिवाइड होना, तो Mitosis में बेटा सेल का डिवीजन होता है वन टाइम, जबकि मियोसिस में होता है टू टाइम्स। एक बार Meiosis I के टाइम जब एक सेल दो में कन्वर्ट हो रहा था, फिर Meiosis II के टाइम जब ये दो सेल चार सेल में कन्वर्ट हो रहे थे, तो दो टाइम सेल का डिवीजन होता है। डॉटर सेल की बात करोगे तो Mitosis से कितने डॉटर सेल्स बनते हैं, Mitosis से टू डॉटर सेल्स बनते हैं, एकदम आइडेंटिकल, है ना। टू डॉटर सेल्स बनते हैं जो कि एकदम पेरेंट की तरह एकदम आइडेंटिकल होते हैं। मियोसिस में फोर डॉटर सेल्स बनती हैं और वो फोर डॉटर सेल्स पेरेंट जैसी नहीं होती, इनके अंदर अमाउंट ऑफ क्रोमोसोम्स हाफ हो चुका होता है। प्लोइडी की बात अगर आप करोगे तो जो डिप्लॉइड सेल्स होते हैं वो Mitosis शो करते हैं, तो डिप्लॉइड डिप्लॉइड ही रहेगा, हैप्लॉइड हैप्लॉइड ही रहेगा। तो अगर किसी की प्लॉइडी टू एन है तो Mitosis के बाद वो टू एन ही रहेगा, प्लॉइडी हैप्लॉइड है तो Mitosis के बाद वो हैप्लॉइड ही रहेगा। मियोसिस में रिडक्शनल डिवीजन होता है, प्लॉइडी हाफ हो जाती है, तो अगर वो टू एन है तो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, वो सेल एन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ऑब्वियसली वही सेल्स Mitosis शो करते हैं जब सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स जहां पर आपको मेंटेन रखना है, जैसे कि आपके बॉडी सेल्स, जैसे कि आपके सोमैटिक सेल्स, है ना। तो ये सोमैटिक सेल्स बॉडी सेल्स में माइटोटिक डिवीजन देखने को मिलेगा, जबकि आपके जर्म सेल्स जिनसे आपका क्या बनता है, स्पर्म और ovum, that are the gametes, है ना, दीज आर द गैमेट्स। तो स्पर्म और ओवम बनाने वाले जर्म सेल्स में मियोसिस होगा, क्योंकि वहां पर आपको क्या चाहिए, रिडक्शन डिवीजन चाहिए, हैप्लॉइड सेल्स बनाने हैं, है ना। रिकॉम्बिनेशन Mitosis में नहीं होता। ये प्रावधान, ये जो अवेलेबिलिटी है ये मियोसिस में ही है, वहीं पर Meiosis I स्टेज आएगी और पैकाइटिन के टाइम रिकॉम्बिनेशन हो जाएगा। सिस्टर क्रोमेटिड्स की अगर हम बात करें तो Mitosis में सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट होती हैं, Mitosis के एंड तक सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट होती हैं। मियोसिस में अगर मैं Meiosis I की बात करूं या एनाफेज वन की बात करूं तो उसमें सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट नहीं होते, एनाफेज टू में होते हैं। तो एनाफेज वन में हम क्या कहेंगे, no separation, no separation of sister chromatids, वो एक साथ ही रहती हैं सिस्टर क्रोमेटिड्स। तो क्या सेपरेट होते हैं बेटा, होमोलोगस क्रोमोसोम। लेकिन sister chromatids anaphase one that is the part of meiosis one में सेपरेट नहीं होते। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज हमने वापस यहाँ पर भी रिवाइज कर ली, ठीक है। तो हमारा चैप्टर यहाँ पे बेटा हो जाता है कंप्लीट। मियोसिस Mitosis की इंपॉर्टेंस, क्या क्या प्रोसेस है, क्या क्या स्टेप्स है, सारे हमने देख लिए। तो इनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा इन्हीं चीज़ों से सॉल्व हो जाएगा, इसी पीडीएफ से आपका इसी लेक्चर से सॉल्व हो जाएगा। इसी को रिवाइज करेंगे तो आप इस क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। ज़्यादातर कंसेप्चुअल बेस्ड आते हैं, जैसे हैप्लॉइड कब है, डिप्लॉइड कब है, पेकाइटिन में रिकॉम्बिनेशन हो रहा है, बाइवेलेंट, टेट्रावेलेंट, सॉरी टेट्राड और आपका डायार्ड्स, इन पर क्वेश्चंस आते हैं। तो ऐसी चीज़ें अगर आपने समझ ली तो आप बहुत इजीली फोर मार्क्स यहाँ पर स्कोर कर लेंगे, ठीक है। तो all the very best for this chapter. ये चैप्टर भी हम यहाँ पर कंप्लीट कर चुके हैं और हमारी सीरीज अबाउट सेल पढ़ना और उसकी cell division देखना, दोनों चीज़ें हमने यहाँ पर देख ली, ठीक है। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे हम दूसरे चैप्टर के साथ, न्यू चैप्टर के साथ। तो टिल देन इसको आप रिवाइज कीजिए and we will meet next time. Thank you so much.